Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So काफी सारे मुझे कमेंट्स मिल रहे थे about the last minute revision for TYBCom semester 6 and we all are aware about that कि financial accounting का पेपर होने वाला है। तो financial accounting का पेपर के लिए अभी लास्ट मोमेंट में आपको क्या-क्या चीजें पढ़नी है वो सारी चीजें डिस्कस करेंगे। काफी सारे वीडियोस मैंने आपको दे दिए हैं ऑलरेडी, और अगर आप ये वीडियो, ये जो लाइव सेशन है आज आप पहली बार आए हो तो आपको प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस मिल जाएंगे। सारे वीडियोस को रिवाइज करके जाइए बिकॉज बहुत सारी चीजें उसमें मैंने कंसेप्चुअल बेस पे क्लियर की है। तो even if you revise all those videos और थोड़ा सा अगर आप उससे रिलेटेड प्रैक्टिस भी किए होंगे इसके पहले, तो आपको ये पेपर जो है काफी अच्छी तरीके से जाएगा। अब, अब पहले क्या कॉन्सेंट्रेट करें, देखो अगर हम बात करें Financial Accounting की, कॉस्ट अकाउंटिंग की, तो हमें हमेशा एक चीज के ऊपर फोकस करना है कि एग्जामिनर किस तरीके से क्वेश्चंस पूछ सकता है। तो बेसिकली अगर हम बात करें कि प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को अगर हम देखें तो सिंस हमारे के, हमारे पास एक रीसेंट प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स नहीं होने वाले हैं, the reason is due to the Covid, क्योंकि कोविड में सब एग्जाम्स ऑनलाइन हुए थे। तो ओवरऑल आपके पास जो पेपर होगा वो ऑनलाइन एग्जाम से पहले वाला जो ऑफलाइन एग्जाम का पेपर होगा वो आपने आई होप की अच्छी तरीके से देख लिया होगा, उसके रिलेटेड क्वेश्चंस को आपने प्रैक्टिस किया होगा। बिकॉज देखो क्वेश्चंस तो सेम नहीं आते हैं, लेकिन ओवरऑल कहीं ना कहीं क्वेश्चन से रिलेटेड एडजस्टमेंट्स, क्वेश्चन से रिलेटेड कंसेप्ट्स वो सेम आ जाते हैं। इसलिए इस चैनल पे आपको ये सारी चीजें मिलती रहती है। Last minute में क्या-क्या रिवाइज करें ताकि आपके सिली मिस्टेक्स बिल्कुल भी ना हो। तो अगर आपने ये लाइव सेशन ज्वाइन किया है तो अपना नाम और अपने कॉलेज का नाम आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके लिखे ताकि मुझे भी पता चले कितने बच्चों ने इस लाइव सेशंस को ज्वाइन किया है एंड आपका कॉलेज कौन सा है। तो basically this is just an interactive part, इसलिए आपको मैंने ये कहने, अ, करने के लिए कहा है। तो अगर हम Financial Accounting के ओवरऑल सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में सबसे सिंपल टॉपिक जो है उसको आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। आगे मैं आपको उसके बेसिक बेसिक वीडियोस दे रहा हूँ, इसी आ, साथ वो वीडियो को भी मैं यहाँ पे प्ले करूंगा एंड अकॉर्डिंगली उसके रिलेटेड भी आपको क्वेश्चंस पता चलेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस जो है वो पेपर में आ सकते हैं। तो बेसिकली जो क्वेश्चंस पेपर में, सो अगर हम Financial Accounting के सिलेबस की बात करें तो ये जो सिलेबस है Financial Accounting में, उस पर सबसे पहला जो चैप्टर है जिसके ऊपर आपको फोकस करना है, बिल्कुल भी इस चैप्टर को ऑप्शन में नहीं डालना है। काफी सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर करके रखे हैं, डिटेल में देखना है तो वो वीडियोस को भी आप देख सकते हैं। चैप्टर का नाम है accounting for translation of foreign currency. बहुत ही इजी तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। आ, इसके बाद एक सीरीज आपको मिलेगी, यही लाइव सेशन में आप जुड़े रहे, जिसमें आपको फॉरेन करेंसी, अंडरराइटिंग उसके रिलेटेड भी वीडियोस मिलेंगे जो इजी इजी टॉपिक्स है। बाकी सारे वीडियोस आपको चैनल के ऊपर मिलेंगे, अमालगमेशन का भी पार्ट है।
तो फिलहाल हम डिस्कस करते हैं about the chapter of foreign currency transaction. तो मैं आपको यहाँ पे ये बताने वाला हूँ कि किस तरीके के क्वेश्चन जो है वो पेपर में फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शंस रिलेटेड आ सकते हैं। तो देखो, वैसे तो आपको सारी चीजें पढ़ के जानी है, इंपोर्ट का सम पढ़ना है, एक्सपोर्ट का सम पढ़ना है, और इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में आपको लेजर का भी पार्ट पढ़ना है। वैसे लेवल्स इसमें तीन है, we have import level, we have export level, and the other level is nothing but it is a mixture of two of the levels, import as well as export. तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों को आप मिक्स कर लेंगे तो आपका एक लेवल जो है वो बन जाएगा। उसमें आपको बहुत सारी दिक्कतें होती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज होते हैं कि वैल्यूएशंस कैसे करें, वैल्यूएशंस के बाद क्लोजिंग की एंट्री कैसे करें। सारी चीजें ऑलरेडी चैनल पे है, सिर्फ आपको जाके देखना है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि अगर आप पहली बार मुझसे जुड़े हुए हो तो ये सारे वीडियोस को रिवाइज करके जाए, काफी ज्यादा हेल्प आपको होता है, हर साल बच्चों को होता है। और अपने तक ना रखे, अपने फ्रेंड्स में भी इसको शेयर करें, बिकॉज Last minute में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हम पैनिक हो जाते हैं, हमें टेंशन आ जाता है कि कैसे जाएगा पेपर, क्या पढ़ना है, क्या चीजों के ऊपर फोकस करना है। तो ये क्लियर व्यू मैं आपको दे रहा हूं कि इस तरीके से अगर आप फोकस करेंगे तो ओवरऑल ये सब्जेक्ट्स में जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो आपको हेल्प करेंगे। ठीक है, आज हम यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करने ही नहीं वाले, बिकॉज क्वेश्चन सॉल्विंग करने का टाइम आज नहीं है। क्वेश्चन सॉल्विंग करने का जब टाइम था तब हमने सारे क्वेश्चन सॉल्व करके देख लिए थे। तो अभी हम सिर्फ एक ओवरव्यू लेंगे कि फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शंस में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। एफईएफ का जो चैप्टर है उसमें देखो अभी 20 मार्क्स के क्वेश्चंस है, या फिर उसको 10-10 मार्क्स में दो क्वेश्चंस वो लोग डिवाइड करके आपको दे सकते हैं। तो अगर हम 20 मार्क्स के क्वेश्चंस की बात करें तो 20 मार्क्स के क्वेश्चन में किस तरीके का पॉइंट आ सकता है, तो ध्यान से सुनना। 20 मार्क्स के क्वेश्चन में सबसे पहले तो आपको जर्नल एंट्रीज फॉर्म करनी है। जो, जो भी आपकी जर्नल एंट्रीज है, जैसे कि अगर इंपोर्ट है तो purchases account debit to party का नाम हम लिखते हैं। सिमिलरली हम इंस्टॉलमेंट पे करते हैं तो जब हम इंस्टॉलमेंट के पे करते हैं तो हमारा बैंक अकाउंट जो वहां पे क्रेडिट हो जाता है। तो इस तरीके का रूल्स आपको याद रख के जाना है कि सम इंपोर्ट का है कि सम एक्सपोर्ट का है। और एक आपको चीज याद रखनी है, अगर सम आपके इंपोर्ट का है, इंपोर्ट का है और पार्टी का नाम आपको नहीं दिया है तो दैट इंडिकेट सन्ड्री क्रेडिटर्स, और अगर सम एक्सपोर्ट का है और पार्टी का नाम नहीं दिया है दैट इंडिकेट सन्ड्री डेटर्स। तो basically sundry debtors and sundry creditors, ये दो चीजें आपको ध्यान रखी जानी। वैसे तो नॉर्मली पेपर में नाम यूजुअली आ जाते हैं। ये आपका हुआ बेसिकली इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का। उसमें बहुत सारे लोगों को वैल्यूएशंस में कंफ्यूज होता है, तो वैल्यूएशंस भी ध्यान से करें। वैल्यूएशन कैसे करने का, क्या करने का, जर्नल एंट्री कौन सी होती है, वो भी मैं आपको ये पूरा एक डिस्कशन के बाद में आपको वीडियो उसका भी इसके साथ ही दे रहा हूं, तो वो भी आप देख लेना एक बार प्रॉपरली और उससे रिलेटेड पॉइंट्स आपके क्लियर हो जाएंगे।
अगर हम इंपोर्ट या एक्सपोर्ट की बात करें तो उसके बाद आपको क्या पूछा जाता है, एक तो आपको फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन जैसे जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं एफईएफ, एक तो आपको एफईएफ का लेजर पूछा जाता है या एक तो आपका पार्टी का लेजर पूछा जाता है। तो एफईएफ का लेजर पूछे कि पार्टी का लेजर पूछे, दोनों के दोनों लेजर्स आपके तभी राइट होंगे जब आपके जर्नल एंट्रीज राइट होंगे। तो फोकस करें जर्नल एंट्रीज पे, अमाउंट में मिस्टेक ना करें। काफी इजी टॉपिक है ये टॉपिक, अगर आप इजीली इतनी सारी चीजें भी पढ़ के जाओगे तो ऑन एन एवरेज मैक्सिमम आपको इस चैप्टर में से 20 में से 20 मार्क्स मिलने की हाई प्रोबेबिलिटी है। जब तक कोई सिली मिस्टेक्स आप नहीं करो तब तक ये चैप्टर आपको फुल मार्क्स दे देगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको इस पे फोकस करना है। अगर हम इसके बाद की टॉपिक की बात करें तो that is called as amalgamation. Amalgamation एक ऐसा टॉपिक है जो बच्चों को काफी कंफ्यूज करता है, बिकॉज अमालगमेशन देखा जाए तो वास्ट टॉपिक है, काफी ज्यादा टॉपिक वास्ट है ये, और अमालगमेशन के भी कुछ शॉर्टकट्स भरे वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल अमालगमेशन में आपको फोकस क्या करना है, देखो हम क्या फोकस करते हैं, जर्नल एंट्रीज कैसे करना है, बैलेंस शीट कैसे करना है, पोस्टिंग कैसे करना है, रिजर्व्स में क्या लिखना है, शेयर कैपिटल में क्या लिखना है, असेट्स में कैसे लिखना है, क्या करना है, लेजर कैसे बनाना है, इसके ऊपर फोकस पहले आप मत करना। सबसे पहले आपको फोकस करना है किस चीज के, परचेस कंसिडरेशन पे, क्योंकि लिए इस चैप्टर का बेस है परचेस कंसिडरेशन। अगर आपका परचेस कंसिडरेशन का कैलकुलेशन सही हुआ तो ही आपका बाकी का कैलकुलेशन सही होगा। तो परचेस कंसिडरेशन के कैलकुलेशन पे फोकस करें। दो मेथड्स के ऊपर यूनिवर्सिटी बार बार क्वेश्चन पूछता है, एक है नेट असेट्स मेथड, दूसरा है नेट पेमेंट मेथड। तो नेट असेट्स मेथड और नेट पेमेंट मेथड के क्वेश्चंस ध्यान से देखिए, अमाउंट्स कैसे भी आ जाए, कंसेप्ट में कोई चेंजेस नहीं होता है। तो नेट असेट्स मेथड रहेगा तो आप सभी को पता होगा अभी कि असेट्स को हम प्लस करते हैं, लाइबिलिटीज को माइनस करते हैं, तो we get the net assets, that is the purchase consideration. फिर उस पर फिर हम प्रीमियम वगैरह डिवाइड करके कैलकुलेट कर लेते हैं। अब अमालगमेशन चैप्टर में दो टाइप के क्वेश्चंस पूछने के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक तो आपको अमालगमेशन में इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि एक कंपनी ने दूसरे कंपनी को एक्वायर कर लिया, उसको हम कहते हैं एक्विजिशन, एब्जॉर्प्शन या परचेज। मतलब उस केस में आपकी एक कंपनी न्यू रहेगी, एक कंपनी ओल्ड रहेगी। ये बेस आपको याद रखना है। उस केस में क्या करना है, परचेस कंसिडरेशन हमेशा एक ही कैलकुलेट करना है। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, परचेस कंसिडरेशन किसका ढूंढे, बिकॉज दो कंपनीज होती है, तो दो कंपनीज में यूजुअली हम अमाउंट लेते वक्त कंफ्यूज हो जाते हैं। डोंट गेट कंफ्यूज, एक सिंपल चीज बताता हूँ, सिली मिस्टेक नहीं होगा। जो भी कंपनी ओल्ड है उसी का हम परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट करेंगे। न्यू कंपनी परचेस कंसिडरेशन का पेमेंट ओल्ड कंपनी को करता है, तो आपको अमाउंट सारे ओल्ड कंपनी के ही लेने हैं। ये बेस याद रख के जाना, वरना सिली मिस्टेक करके आ जाएंगे, किसी का भी अमाउंट ले लेंगे, परचेस कंसिडरेशन रॉन्ग हो जाएगा।
वो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जैसे ही आपने परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट कर लिया, अगर एक ओल्ड और एक न्यू है, दूसरा वैरायटी कैसे आ सकता है, दो ओल्ड है और एक न्यू है, मतलब ए ए कंपनी था, बी कंपनी था, ये दो कंपनीज थे हमारे पास, ए और बी को हमने मिला दिया और सी कंपनी फॉर्म हुआ या ए बी लिमिटेड फॉर्म हुआ, तो उसी को हम कहते हैं मर्जर। तो उस केस में आपके दो परचेस कंसिडरेशन हो जाएंगे। तो in that case you will calculate how many purchase consideration, two purchase consideration will be calculating in that case. And अगर एक ओल्ड और एक न्यू है तो आप सिंपल वे पे सिर्फ एक ही परचेस कंसिडरेशन जो है वो कैलकुलेट करने वाले हैं। ये होने के बाद अब हम पास करते हैं हमारी जर्नल एंट्रीज। अब आपको ध्यान से देखना है कि क्वेश्चन में जर्नल एंट्रीज न्यू कंपनी के बुक्स में पूछा है कि ओल्ड कंपनी के बुक्स में पूछा है। यूजुअली ये लोग ओल्ड कंपनी के बुक्स में जर्नल एंट्री नहीं पूछते, ये लोग क्या करते हैं, ओल्ड कंपनी के बुक्स में लेजर पूछते हैं, मतलब realisation, equity share holders, new company, preference share holders, वो सारे लेजर्स जो होते हैं that is been asked in the books of old company. And new company मतलब कौन से जर्नल एंट्रीज, अभी तक आपने रिवाइज कर लिया होगा, business purchase to liquidator, liquidator to settlement वाली एंट्री, फिर हमारे डिबेंचर्स कन्वर्जन, फिर वो assets and liabilities taken over, goodwill वगैरह आता है, कैपिटल रिजर्व आता है। I hope कि आपको पता होगा, नहीं पता है प्लेलिस्ट में जाइए, सब कुछ अवेलेबल है। या तो हम लोग सिर्फ अब डिस्कस करेंगे कि कौन से पॉइंट्स के ऊपर आपको लास्ट मोमेंट में फोकस करना है। अगर आपने कुछ भी पढ़ाई नहीं किया है, सारी चीज आपको अवेलेबल है चैनल पे, आपके पास अभी कोई ऑप्शन नहीं है कि मेरे को आता ही नहीं है, मैंने क्लास ही नहीं लगाया है, मेरे को कुछ समझ ही नहीं आता है। Don't do that. Reason जितना दोगे उतना आप पीछे रह जाओगे। ध्यान से सुनना। अभी अमालगमेशन में सबसे पहली चीज, अगर वो लोग आपको न्यू कंपनी के बुक्स में पूछते हैं तो जर्नल एंट्रीज पूछेंगे और उसके बाद आपको बैलेंस शीट प्रिपेयर करना है। अभी ये बैलेंस शीट दिक्कत वाला काम है बिकॉज इसमें सिली मिस्टेक्स होता है। मैं अगेन कहता हूं, बैलेंस शीट पे फोकस करने से पहले आपको परचेस कंसिडरेशन पे फोकस करना है। परचेस कंसिडरेशन दस बार देखिए, सॉल्व करने के बाद क्या हमने सही किया, बिकॉज अगर आपका परचेस कंसिडरेशन रॉन्ग हो गया तो उसका इंपैक्ट सीधा जर्नल एंट्री और बैलेंस शीट पे आएगा और बहुत सारे मार्क्स आपके जो है वो चले जाएंगे। इसलिए ध्यान रखना है आपको, परचेस कंसिडरेशन का वर्किंग नोट दो से तीन बार चेक करें, उसके बाद ही आप आगे जाए। तो that will be the part related to your amalgamation chapter. और अगर आपको लेजर पूछता है तो लेजर काफी इजी है, रियलाइजेशन वगैरह, transfer of asset, transfer of liability, वो सारी चीजें करते हैं और उसमें आपको पोस्टिंग के मार्क्स जो है वो मिलने के चांसेस थोड़े ज्यादा है। ये हमारा हो गया सेकेंड टॉपिक। अगर हम तीसरे टॉपिक की बात करें तो underwriting of shares and debentures एक इजी टॉपिक है। और जैसे मुझे प्रेडिक्टेड है, देखो मुझे जो प्रेडिक्टेड है वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन एग्जैक्टली ऐसा नहीं कि पेपर में ऐसे हो सकता है, क्योंकि आप अगर बुक्स में भी देखो तो बुक्स में सिर्फ पेपर पैटर्न दिया है कि ट्वेंटी मार्क्स के ऑप्शन में ट्वेंटी मार्क्स, दस दस मार्क्स के दो क्वेश्चन आ सकते हैं। वैसे तो आपको सारे टॉपिक्स पढ़ना है। मैं हमेशा कहता हूँ सारे टॉपिक्स पढ़ के जाओ, एग्जाम में जाने के बाद ऑप्शंस ढूंढो। आप क्या करते हो, मुझे ये जो टॉपिक नहीं आता है मैं ऑप्शन में छोड़ के जाता हूँ, और फिर ऐसा हो जाता है कि एग्जाम में वही टॉपिक पे इजी क्वेश्चन आता है और जो टॉपिक आपने सोचा है उसमें डिफिकल्ट क्वेश्चन आता है। तो ऐसा आपके साथ नहीं होना चाहिए। तो स्टडी ऑल द टॉपिक्स, सारे टॉपिक्स को रिवाइज करके जाए, देन फिर एग्जाम में जाकर डिसाइड करे कि कौन सा चैप्टर से क्वेश्चंस आए हैं और वो आपको ईजी लग रहे हैं। तो अंडर राइटिंग ऑफ शेयर्स जो टॉपिक है काफी इजी है। Gross liability, mark applications, unmark applications, फिर कभी क्रेडिट एडजस्टेड, नेगेटिव बैलेंस आता है, बेनिफिट गिवन, नॉट गिवन, बहुत सारे वीडियोस आपको चैनल पे मिलेंगे। तो इसके लिए सब कुछ रिवाइज करके जाओ, कोई प्रॉब्लम्स आपको उससे रिलेटेड नहीं होगा। लेकिन अंडरराइटिंग में एक प्रॉब्लम हो सकता है कि अंडरराइटिंग में कभी-कभी आपको जर्नल एंट्रीज भी पूछते हैं, तो जर्नल एंट्रीज भी पूछे रहेंगे तो जर्नल एंट्रीज के भी क्वेश्चंस आप पढ़ के जा सकते हैं, बिकॉज अगर क्वेश्चन को 20 मार्क्स में करना है अंडरराइटिंग को तो they can ask you journal entries also. तो don't be under the impression that underwriting छोटा टॉपिक है, जर्नल एंट्रीज नहीं आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, सब कुछ पढ़ के जाने का, फिर उधर जाके डिसाइड करने। ठीक है, ये हो गया आपका अंडरराइटिंग, ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, वीडियोज अवेलेबल है। अब उसके बाद एक चैप्टर आता है लिक्विडेशन ऑफ कंपनीज। तो लिक्विडेशन क्या है, जब बिजनेस लिक्विडेट होता है, कंपलसरी लिक्विडेशन, ये सारी चीजें हैं। मैंने शॉर्ट नोट्स जो नॉर्मली प्रीवियस ईयर के पेपर्स में 3 से 4 साल के पेपर्स में पूछे गए हैं उसका भी एक वीडियो बनाया है, तो वो भी आप जाइए, शॉर्ट नोट्स का वीडियो है। Financial accounting में ऐसे कौन से शॉर्ट नोट्स है, देखो वो शॉर्ट नोट्स ऐसे है कि जो लास्ट प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए, तो उसमें से रिपीट होने के चांसेस थोड़े ज्यादा होते हैं। वैसे भी आप लोग थियरी पढ़ के नहीं जाते हो, तो उतने शॉर्ट शॉर्ट नोट्स अगर पढ़ के गए तो एटलीस्ट आपको कहीं ना कहीं उसमें से 2-3 भी आ गया तो हमारा नसीब हो जाए। लिक्विडेशन, अब लिक्विडेशन जो टॉपिक है, ये लिक्विडेशन टॉपिक में आपको पढ़ना क्या है। देखो लिक्विडेशन टॉपिक में हमको एक स्टेटमेंट प्रिपेयर करना होता है which is called liquidators final statement. वो प्रिपेयर करना सीख जाइए, काफी इजी है। लिक्विडेटर्स फाइनल स्टेटमेंट हम प्रिपेयर करते हैं, हम डेबिट साइड में सारे असेट्स रियलाइज लिखते हैं, रिसीट्स और पेमेंट्स आता है दो कॉलम। तो रिसीट्स मतलब हमारे लिए जो भी हमने असेट्स को बेच दिया। एक लिक्विडेटर होता है, वो क्या करता है, असेट्स को रियलाइज करता है, लाइबिलिटीज को सेटल कर देता है और खुद का भी रेम्यूनरेशन लेता है। तो लिक्विडेटर जो भी है वो हमें कंडीशंस दिया रहेगा कि उसने असेट्स बेचा, उसने असेट्स बेचने के बाद इतना पैसा मिला और ये सारा मिलने के बाद हमको पेमेंट साइड में एंट्री करना है। जैसे पेमेंट साइड में हम क्या क्या एंट्री करते हैं, पहला सेटलमेंट हम लिक्विडेटर को रेम्यूनरेशन कमीशन दे देते हैं, फिर डिबेंचर्स का सेटलमेंट आता है, फिर क्रेडिटर्स का सेटलमेंट आता है। उसमें वो प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स वगैरह जरा देख के जाइए बिकॉज उसमें थोड़ा कंफ्यूजन होता है बच्चे को। फिर उसके बाद प्रेफरेंशियल होल्डर्स का सेटलमेंट होता है और सबसे लास्ट में आपका इक्विटी शेयर होल्डर्स का जो है वो सेटलमेंट होता है। उसमें भी फिर लेवल्स है, पार्टली पेड और फुल्ली पेड, वो भी थोड़ा सा रिवाइज करके जाइए, that will also help you a lot. Liquidation के चैप्टर में इतनी सारी चीजें हैं, बाकी कुछ लिक्विडेशन में डिफिकल्ट नहीं है।
तो छोटा चैप्टर है, अगर उनको दो क्वेश्चंस डालने हैं तो वो दस दस मार्क्स के दो क्वेश्चन डाल सकते हैं, उसमें ये चैप्टर आने के चांसेस बढ़ सकते हैं। लेकिन आप ऐसे इंप्रेशन में ना जाए कि ये दस मार्क्स का है छोड़ जाता हूँ, तो ऐसा मत करना, सब कुछ पढ़ के जाना। उसके बाद जो हमारा टॉपिक है that is called as LLP. LLP is what? Limited liability partnership. तो उसका थोड़ा बेसिक पढ़ना, उसमें पूरा फॉर्मेटिंग है, फॉर्मेट बराबर पढ़ के जाना। जो भी आपके पास फॉर्मेट है, एक आपका असेट्स एंड लाइबिलिटीज का फॉर्मेट जिसको हम बैलेंस शीट कहते हैं, और एक हमारा जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट जिसमें कंट्रीब्यूशन वगैरह आता है। फाइनल अकाउंट जैसा ही पार्ट है, जितना पोस्टिंग सही करेंगे उतना मार्क्स मिलने के चांसेस है। तो थोड़ा डिटेल में पढ़ के जाइए, और अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट आता है या क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो ऑप्शन वाला क्वेश्चन ढूंढे। यही फायदा आपको सारे चैप्टर्स पढ़ने के बाद का होगा। तो I hope कि मैंने आपको जितनी सारी चीजें बताई है समझ में आई है। अगर ये सारी चीजें आपको समझ में आई है तो जस्ट आप एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताइए कि whatever I have said up till now वो आपको समझ में आया है क्या नहीं। तो वो सारी चीजें देखिए। अमालगमेशन का एक वीडियो, इसके बाद उसके बाद आपको मैं अभी प्रोवाइड कर रहा हूँ अंडरराइटिंग का वीडियो और बेसिकली फॉरेन करेंसी का वीडियो, ये आपको इसके बाद मिलेंगे। जिनको आता है वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर से एक बार देखिए, रिवाइज हो जाएगा। बेसिक वाला है, जर्नल एंट्रीज वगैरह कैसे करने का, बाकी सम्स वगैरह सॉल्व के वीडियोस आपको ऑलरेडी अपलोडेड मिल जाएंगे। मैं आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, मैं ये चाहता हूँ कि ये जो जो चीजों के ऊपर आपको फोकस करना है वो सारी चीजें आपको मैंने बता दी। अब अगर आपके क्वेश्चन में जो ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, ऑब्जेक्टिव्स है, फिर दूसरे आपके क्वेश्चन में थियरी क्वेश्चंस आते हैं। अब एक चीज इंपॉर्टेंट बताता हूँ, हर बच्चे ने ये ध्यान रखना है, हम हमेशा ऑब्जेक्टिव्स ऊपर नीचे ऊपर नीचे लिखते हैं, वैसा बिल्कुल भी नहीं करें। ऑब्जेक्टिव्स को लाइन में लिखे, नंबर प्रॉपरली डालिए, ऑब्जेक्टिव्स को लाइन में लिखिए, उससे एग्जामिनर इरिटेट हो जाता है। बिकॉज ये ऑनलाइन मेथड जो चेकिंग होता है उसमें अगर आप ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेंगे फिर प्रॉब्लम हो जाएगा, दैट विल क्रिएट प्रॉब्लम. तो इसके लिए फिर वो बार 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 उनको सब कुछ चेक करने के लिए ध्यान से देखना पड़ता है। तो आप सिंपल लॉजिक रखें, वन नंबर से ट्वेल्व नंबर समझो मैच द फॉलोइंग है, ट्रू और फॉल्स है, फिल इन द ब्लैंक्स है, जो भी है लाइन से लिखे। बच्चे समझ ही नहीं आता मुझे, कुछ भी कर लेते हैं, पांचवा क्वेश्चन पहला लिखते हैं फिर दूसरा लिखते हैं। मैच द फॉलोइंग की बात करो, सम तो आप कैसे भी सॉल्व कर सकते हो, सिर्फ क्वेश्चन नंबर प्रॉपरली डालना है। तो आपको क्या करना है, ऑब्जेक्टिव सारे लाइन में लिखने हैं, प्रॉपरली लिखने हैं, और उसके बाद थियरी क्वेश्चंस आप लास्ट में अटेम्प्ट करने का ट्राई करें, बिकॉज पहले सारे सम्स वगैरह सॉल्व कर ले, फिर लास्ट में जितना भी टाइम बचेगा उतना हम थियरी क्वेश्चंस के लिए यूज कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना ऐसा ना हो जाए कि आप एक ही सम के पीछे ज्यादा टाइम वेस्ट कर ले और आपका फिर पेपर इनकम्प्लीट रहे। तो इसके लिए जितना टाइम आप एक सम के लिए दे रहे हैं उसके बाद बीच बीच में टाइम भी देखते रहे कि एग्जैक्टली हमारा वो टाइम के अंदर पेपर हमारा कंप्लीट होना चाहिए, वरना फिर क्या हो जाएगा कि आपको आता सब कुछ है लेकिन फिर वो कंप्लीट नहीं हो पाया ड्यू टू द रीजन एक क्वेश्चन के लिए आपने बहुत ज्यादा टाइम दे दिया। अगर कोई एक आध क्वेश्चन आप समझो अमालगमेशन सॉल्व कर रहे हो और उसकी बैलेंस शीट टैली नहीं होती है, छोड़ दो, लीव इट, फिर बाकी के सारे क्वेश्चंस करो, फिर लास्ट में टाइम बचता है तो दो चार पांच मिनट देखो, अगर फिर भी हुआ तो ठीक, नहीं तो छोड़ दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन सारा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट। आई होप कि मैंने ये सारी चीजें क्लियर की है। अ, अभी आपको इसके बाद वीडियो मिलने वाला है amalgamation, foreign currency transaction and underwriting का, इसके साथ मिल जाएगा, तो वो भी आप देखिए और देख के फिर आप बाकी सारी चीजें रिवाइज करिए। Thank you very much from my side, wish you all the best for tomorrow's paper. And इसी तरीके के रिविजनरी वीडियो को हम मिलेंगे, कॉस्टिंग का भी मिलेगा कल शाम को छह बजे आपको कॉस्टिंग का मिलेगा, और उस तरीके से आपको कॉस्टिंग में भी बताऊंगा कि किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है। Thank you, bye bye, take care. अब आपको वीडियो मिल रहा है फॉरेन करेंसी, अंडरराइटिंग और अमालगमेशन का, वो भी पूरा देखें, उसके बाद आप अपने प्रिपरेशंस में जाइए। Thank you, bye bye, take care.
वास्ट टॉपिक, काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये अमालगमेशन का, और इस अमालगमेशन के चैप्टर में हमें क्या-क्या चीज़ों को डिस्कस करना है वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। ये एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है जिसमें आपको पता चलेगा कि अमालगमेशन ऑफ कंपनीज एक्चुअली होता क्या है, what is the concept of amalgamation, what type of questions are expected in the paper, what kind of points you have to concentrate, uh, while solving the questions related to this chapter. So basically, if you see amalgamation of companies, you have already learned the topic in your SY, and that is amalgamation of partnership. Similarly, we are going to have discussion on the concept of amalgamation of companies. देखो, amalgamation का तो concept तो same रहेगा, यहाँ पे सिर्फ हम companies पढ़ने वाले हैं और last year आपने already पढ़ लिया about the partnership firm. सबसे पहला पॉइंट अगर हम ध्यान दें तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 14 आपको याद रखना है, अगर एमसीक्यू में पूछा गया तो you need to answer this. Accounting standard 14 deals with this chapter of amalgamation. ठीक है, अमालगमेशन में, अ, जो भी रूल्स है, जो भी प्रोविजंस है, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन से पॉइंट्स में दिए गए हैं, that is been given as per accounting standard. Amalgamation होता क्या है? अमालगमेशन इज नथिंग बट, तो यहाँ पे अगर हम एक, अ, छोटे से एग्जांपल के साथ डिस्कस करें तो आपको थोड़ा सा मैटर और क्लियर होगा। अ, चलो से फॉर एग्जांपल थोड़ा अच्छी तरीके से देखते हैं। This is, this is the business of A limited, ये ए लिमिटेड का बिजनेस है और यहाँ पे एक दूसरा बिजनेस है और ये बिजनेस है बी लिमिटेड। तो हो क्या रहा है, A limited is earning 100 crores profit and similarly B limited is earning 75 crores profit. Now A limited want to become a giant in the market. A limited को मार्केट में काफ़ी अच्छा बिजनेस करना है, अपने बिजनेस को ग्रो करना है, अपने बिजनेस को बढ़ाना है और एक अच्छी सिचुएशन क्रिएट करनी है, अ, कि मार्केट में उसका नाम काफ़ी अच्छा रहे ए लिमिटेड का। तो ए लिमिटेड क्या करेगा, ए लिमिटेड जो है वो एक्वायर कर लेगा बी का business. What what the concept says, A limited is going to acquire the business of B limited, A limited is going to absorb B limited. मतलब ए लिमिटेड बी लिमिटेड का बिजनेस जो है वो एक्वायर कर रहा है, उसको परचेस कर रहा है। A Limited is earning 100 crores of profit and B Limited is earning 75 crores of profit. If you see the example, obviously B Limited is a small company in comparison with A Limited, and that is why A Limited is doing what? A Limited will acquire the business of B Limited. तो A Limited B Limited का business acquire कर लेगा और ऐसे situation में फिर एक concept आता है amalgamation में, and that is called as absorption. I repeat again, this concept is called as absorption. It is also called as acquisition. Absorption बोल सकते हैं इसे, acquisition बोल सकते हैं, या फिर सिंपल शब्दों में इसे हम परचेस कहेंगे। That is called as the concept of purchase. And do remember that A Limited will take over the business of B Limited. तो ऐसे केस में, ऐसे केस में बी लिमिटेड को ए लिमिटेड क्या पेमेंट करेगा? बी लिमिटेड को ए लिमिटेड परचेज कंसिडरेशन के बेसिस पे पेमेंट करेगा। दैट मीन्स जो भी पेमेंट करेगा ए लिमिटेड बी लिमिटेड को, उसे हम क्या कहेंगे? That concept is called as purchase concept. क्या बी लिमिटेड ए लिमिटेड को अपना बिजनेस फ्री में बेचेगा? नहीं। बी लिमिटेड क्या कहेगा? बी लिमिटेड बोलेगा मुझे कैश पेमेंट चाहिए, या बी लिमिटेड कह सकता है मुझे कैश पेमेंट के साथ, कैश पेमेंट के साथ शेयर्स का भी पेमेंट चाहिए। क्या चाहिए? कैश पेमेंट के साथ शेयर्स का भी पेमेंट चाहिए। So this is the concept of purchase consideration. I hope this example number 1 is clear to you. It's very simple. When one company acquires the business of another company, then the company which is selling its business, the company which is acquiring the business, that means in this example we are learning by A Limited and B Limited. A Limited is acquiring the business of B Limited. So B Limited will be considered as old company. Simple concept है. B Limited को हम क्या कंसिडर करेंगे? ओल्ड कंपनी. और A Limited को हम क्या कंसिडर करेंगे? न्यू कंपनी. ये ध्यान रखना, बिकॉज इसी में बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि परचेस कंसिडरेशन जब हम कैलकुलेट करते हैं तो अमाउंट कौन सा ले, ओल्ड कंपनी का लेना है या न्यू कंपनी का लेना है। सिंपल कंसेप्ट है, जब हम परचेस कंसिडरेशन को कैलकुलेट करते हैं तो आपको याद रखना है amount is always taken of old company. तो in this example old company is B Limited, तो हम अमाउंट भी परचेस कंसिडरेशन में बी लिमिटेड का ही लेंगे। तो ये हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल हुआ, दैट इज एब्जॉर्प्शन का। ठीक है, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और एक एग्जाम्पल लेंगे अभी ताकि आपको थोड़ा सा मैटर क्लियर हो जाए।
ये यहाँ पे हमारा एक कंपनी, ठीक है, ये दूसरा कंपनी, इधर दूसरा कंपनी, ठीक है, और ये हमारी तीसरी कंपनी है यहाँ पे। ठीक है, काफ़ी सिंपल कैलकुलेशन है, ध्यान से, very very important part. So this is A limited, this is B limited and this is C limited. तो ए लिमिटेड और B limited, A limited is earning 100 crore profit, B limited is also earning 100 crore profit. They are both companies are engaged in the same line of business. So in this situation what will happen, ध्यान से, काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको ध्यान रखना है। ए लिमिटेड और बी लिमिटेड जो है वो दोनों के दोनों सेम प्रॉफिट में डील कर रहे हैं। अगर दोनों के दोनों सेम प्रॉफिट में डील करेंगे तो ना ए बी लिमिटेड को टेक ओवर कर सकता है, ना बी लिमिटेड ए लिमिटेड को टेक ओवर कर सकता है। ऐसे केस में क्या होता है, ऐसे केस में दोनों के दोनों कंपनीज जो है वो आपस में मिलके एक नई कंपनी फॉर्म होती है, that this is called as C limited, या फिर एक नई कंपनी फॉर्म हो सकती है जिसका वो नाम रखेंगे ए बी लिमिटेड। तो it depends on the company कि वो नाम क्या रखना चाहते हैं। बट, अ, ऐसे केस में अगर हम ध्यान दें तो ऐसे केस में न्यू कंपनी कौन है, तो you will say sir new company है हमारा C limited, B limited is old company because वो भी ओल्ड है, ओल्ड कंपनी ए लिमिटेड भी ओल्ड है। अगर ए लिमिटेड ओल्ड है, बी लिमिटेड ओल्ड है, तो यहाँ पे दो ओल्ड कंपनी है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि जब कभी भी दो ओल्ड कंपनी रहेंगे या जब कम-, कभी भी एक ओल्ड कंपनी रहेगी तो आपको कैलकुलेशन तो परचेस कंसिडरेशन का दोनों केस में करना है। तो यहाँ पे परचेस कंसिडरेशन जिसको हम शॉर्ट में पीसी बोलते हैं, तो परचेस कंसिडरेशन दो आएंगे, two purchase considerations we are going to calculate when there is a concept of merger. This concept is called as merger. ध्यान से, काफी important, I repeat again, this concept is called as merger. जब एक कंपनी दूसरे कंपनी को टेक ओवर कर लेता है तो ऐसे कंसेप्ट को बोला जाता है एक्विजिशन, एब्जॉर्प्शन या परचेस। जब दो कंपनी आपस में मिलके एक नई कंपनी फॉर्म होती है तो that concept is called as merger. अब हम आगे का थोड़ा सा कंसेप्ट पढ़ते हैं। तो परचेस कंसिडरेशन हमने तो अभी सीख लिया, तो हमें कैलकुलेशन करना भी सीखना है। तो सबसे पहले we will be learning the con-, the methods of purchase consideration. There are different different methods of purchase consideration. Short में लिख रहा हूँ, काफ़ी सिंपल पॉइंट है, ध्यान रखना। मेथड्स ऑफ परचेस कंसिडरेशन, क्या कौन से कौन से मेथड ऑफ परचेस कंसिडरेशन होते हैं? सबसे पहला आपका होता है नेट असेट्स मेथड। काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। कौन सा होता है? Net assets method.
ठीक है। दूसरा सेकेंड हमारा होता है that is net payment method. कौन सा होता है? Net payment method. Okay, हर एक कलर से लिखेंगे, फिर तीसरा लिखते हैं ऑरेंज कलर से, फिर तीसरा, थर्ड हमारा होता है इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड। कौन सा होता है? इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड। और जो हमारा फोर्थ होता है, फोर्थ हमारा मेथड है lump sum method, L U M P S U M, lump sum method. कौन सा होता है? Lump sum method. तो if you see the part, net assets method ये आपका एस वाई में हो चुका है, यही आपका मेथड अभी भी कंटिन्यू होगा। Net payment method is a new method for you. Intrinsic value method आपको क्वेश्चंस में नहीं पूछा जाएगा, लमसम मेथड भी आपको क्वेश्चन में नहीं दिया जाएगा। लमसम मेथड का मतलब होता है डायरेक्टली परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट करके ही आपको दे दिया है, बट ऐसा तो सिचुएशन होगा नहीं कि आपको कैलकुलेशन नहीं करना है लमसम मेथड की बेस। लमसम मेथड में क्या होता है, परचेस कंसिडरेशन 3 लाख, तो ऐसा अगर परचेस कंसिडरेशन डायरेक्टली दे देंगे तो आप फिर क्या कैलकुलेट करोगे? इसीलिए lump sum method will never be ask. Intrinsic value method पहले एक चैप्टर होता था वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, तो उसके बेसिस पे एक इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड होता था, बट अभी आपको दो मेथड्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा। One is net assets method and the another is called as net payment method. And net assets method और नेट पेमेंट मेथड दोनों से आपको परचेस कंसिडरेशन के कैलकुलेशन सीखने हैं। तो we will be learning in much detail purchase consideration के कैलकुलेशंस। अभी अगर हम देखें शॉर्ट क्वेश्चन वाइज क्या क्या पूछा जा सकता है, तो शॉर्ट क्वेश्चंस में आपको परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट करने को पूछा जा सकता है, आपको जर्नल एंट्रीज भी पूछी जा सकती है। तो इस पूरे चैप्टर में अगर हम देखें तो हमें क्या-क्या चीज़ें प्रिपेयर करनी पड़ती है। हमें सबसे पहले परचेस कंसिडरेशन ढूंढना है, और परचेस कंसिडरेशन ढूंढने के बाद हमें जर्नल एंट्री सीखनी है इसके बुक्स में, न्यू कंपनी के book, journal entries in the new company. Okay, काफ़ी सिंपल है लेकिन बहुत लेंदी चैप्टर है। फिर सेकेंड जो पॉइंट होता है, second point is again we are calculating the purchase consideration and we need to prepare the ledger account. हमें लेजर अकाउंट्स प्रिपेयर करने पड़ते हैं किसके बुक्स में, in old company. Old company के बुक्स में हमें क्या प्रिपेयर करना पड़ता है, लेजर अकाउंट्स। और नंबर थर्ड, हम लास्ट में फिर प्रिपेयर करते हैं balance sheet. We are preparing what, balance sheet after completing all this.
So since the questions which will be asked as an MCQ, तो MCQ में इतना सब कुछ एक साथ तो पूछा नहीं जाएगा कि जर्नल एंट्रीज भी करो, लेजर भी बनाओ, बैलेंस शीट भी बनाओ, तो आपको इसके मेजर मेजर जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है उसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, जैसे कि नेट असेट्स मेथड से परचेस कंसिडरेशन ढूंढो, नेट पेमेंट मेथड से परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट करो, परचेस कंसिडरेशन ड्यू की जर्नल एंट्री क्या होगी, परचेस कंसिडरेशन सेटल्ड की एंट्री क्या होगी, या फिर अभी क-, अगर अनरियलाइज प्रॉफिट आपको दिया है तो उसकी एंट्री क्या होगी। धीरे धीरे सीखेंगे, सारी चीज़ें सीखेंगे। आई होप कि आपको ये जो इंट्रोडक्टरी लेक्चर है अमालगमेशन ऑफ कंपनीज का, इसमें से कुछ बेसिक्स चीज़ें, चीज़ें जो है वो पता चली होगी कि एग्जैक्टली हमें इस चैप्टर में क्या करना है, किस तरीके से इस चैप्टर को प्रिपेयर करना है, सो that इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी एमसीक्यूज पूछे जाएंगे या जो भी प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो हमारे सही हो। तो that was today's part that we have discussed today in this lecture. तो नेक्स्ट लेक्चर में, में भी हम कवर करेंगे how to calculate the purchase consideration. Purchase consideration को कैलकुलेट कैसे करना है वो हम सीखने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much from this video. Thank you all of you, bye bye, take care. Hello everyone, welcome back to the amalgamation second lecture. So in the previous lecture we have discussed about the basics of amalgamation. We have seen what do you mean by the concept of absorption, acquisition and purchase, and we have also seen about the concept of merger. Now the practical questions usually asked in the paper relates with the concept of purchase consideration. So whenever we are selling the business to another company, so in that case we need to calculate the purchase consideration. Purchase consideration is calculated by different different methods which we have already discussed in the previous lecture. So purchase consideration हमने last lecture में जो methods है वो discuss किए थे, जैसे कि net payment method, net assets method, ये दो method आपके लिए important है। तो इस वीडियो में या इस लेक्चर में हम सीखेंगे परचेस कंसिडरेशन कैसे कैलकुलेट करना है as per, very very important, as per net payment method. तो हम इस क्वेश्चन के बेसिस पे नेट पेमेंट मेथड से परचेस कंसिडरेशन कैसे कैलकुलेट करना है वो सीखेंगे। तो आपके पेपर में अगर एमसीक्यूज बेस्ड पेपर में क्वेश्चंस, जो प्रैक्टिकल बेस्ड एमसीक्यूज पूछे जाते हैं अकाउंट्स में, तो वो किस तरीके से होंगे, छोटे छोटे क्वेश्चंस परचेस कंसिडरेशन के ऊपर they can ask in the paper. So, uh, today we are going to solve two questions and both these questions are different. तो दो क्वेश्चंस में दो लेवल कवर अप करवाऊंगा, ध्यान से क्वेश्चन को ध्यान से समझे, फिर ही कैलकुलेशन आपको समझ में आएगा। First of all I will read the question. A limited acquired B limited. देखो क्या बोल रहा है कि ए लिमिटेड ने जो है बी लिमिटेड का बिजनेस एक्वायर कर लिया, मतलब बी का बिजनेस अभी किसका हो जाएगा, ए का हो जाएगा। तो ए लिमिटेड हमारे लिए इस क्वेश्चन में क्या बनेगा, A limited will be the new company and B limited will be called as the old company. तो very very important point is that whenever we are calculating purchase consideration we should identify कि ओल्ड कंपनी कौन सा है और न्यू कंपनी कौन सा है। तो इस क्वेश्चन में देखेंगे तो ए ने बी का बिजनेस एक्वायर कर लिया, that means A will be new company and B will be old company. और हमेशा एक कंसेप्ट याद रखो, परचेस कंसिडरेशन जो होता है वो हम हमेशा ओल्ड कंपनी का ही कैलकुलेट करते हैं। तो we are calculating purchase consideration of old company. ऐसे क्यों? बिकॉज अगर मैं आपको बिजनेस बेचूंगा तो ऑब्वियसली आप मुझे पैसे देंगे। तो इस एग्जाम्पल में क्या कह रहा है कि A limited acquired B limited, मतलब ए लिमिटेड बी लिमिटेड को पैसे देगा, and that is why B limited का परचेस कंसिडरेशन हमें कैलकुलेट करना है। तो लेट अस सी, uh, क्या क्या डिटेल्स दिए हैं। Equity shares of rupees ten each, amount दिया है two lakhs, ten percent preference shares of hundred each, amount दिया है four lakhs. The purchase consideration was settled as under. The equity share holders were issued two shares for every four shares held at ten percent premium, और प्रेफरेंस के बारे में बोला है। तो देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। बेसिकली ये सॉल्व कैसे होता है वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले ध्यान से हम यहाँ पे हेडिंग लिखने वाले हैं। अभी हेडिंग है हमारा calculation of purchase consideration, short form लिख रहा हूँ पीसी, ठीक है। किसका परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट होने वाला है? बी लिमिटेड का परचेस कंसिडरेशन कैलकुलेट होने वाला है। थोड़ा सा ध्यान से इसको सॉल्व करेंगे। तो प-, परचेस कंसिडरेशन के लिए कैलकुलेशन अभी सबसे पहले हम लिखेंगे इक्विटी शेयर होल्डर्स। क्या लिखेंगे? इक्विटी शेयर होल्डर्स। तो पहले हम इक्विटी शेयर होल्डर्स का सेटलमेंट करते हैं, के बाद हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का सेटलमेंट करेंगे। इसको भी अंडरलाइन कर रहा हूँ, तो इक्विटी शेयर होल्डर्स को भी मैंने अंडरलाइन कर लिया। आगे बढ़ेंगे, अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है। कैलकुलेशन ही इंपॉर्टेंट है इधर। अगर कैलकुलेशन आपका सही हो गया फिर जो कैलकुलेशन है परचेस कंसिडरेशन का वो सही हो जाएगा। मल्टीप्लिकेशन या जो कैलकुलेशन है वो अगर एरर कर लिया आपने तो परचेस कंसिडरेशन भी गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम करने वाले हैं हेल्ड इज टू इशूड। ये कंसेप्ट ध्यान रखना, पहले हेल्ड ही आएगा फिर इशूड आएगा। देखो एडजस्टमेंट नंबर वन पढ़ते हैं। The equity shareholders were issued two share for every four shares held. ध्यान से क्या बोला है, two share for every four shares held. यहाँ पे दिए है फोर शेयर्स हेल्ड, तो हेल्ड में आएगा फोर, और इशूड में आएगा 2। What is the meaning of this sentence? अगर हमारे पास 4 इक्विटी शेयर रहेंगे तो हमें उसके बदले में कंपनी कितने शेयर्स देगा? हमें उसके बदले में company will be giving 2 shares. That means अगर मेरे पास 4 शेयर रहेगा तो कंपनी मुझे 2 देगा। अभी देखते हैं ये जो इक्विटी शेयर होल्डर्स क्वेश्चन में है, तो क्वेश्चन में देखा तो अगर आपको दिख रहा है this is 2 lakh rupees, face value आपका क्या है 10 है, तो आपको करना कैसे है सॉल्व? आपके अमाउंट को नहीं लेना है, हमें नंबर ऑफ शेयर्स चाहिए। अगर हम 2 लैक्स को फेस वैल्यू 10 से डिवाइड करेंगे तो हमें कितना आंसर आएगा? हमें आंसर आएगा 20,000 शेयर्स का आंसर। ठीक है, तो 4 हमारे पास शेयर्स है, तो क्या है 4 के बदले में कितना दे रहा है कंपनी? 2 शेयर्स दे रहा है। अगर 4 के बदले में 2 शेयर्स देगा तो 20,000 के बदले में कितने शेयर्स मिलेंगे? Cross multiply 20,000 multiplied by 2 divided by 4, तो here we will be getting the answer of 10,000। तो ध्यान से प्रेजेंटेशन देखो कैसे कर रहा हूँ। 10,000 equity shares of rupees 10 each, तो you will get the answer over here as 1 lakhs. कितना आ जाएगा? 1 लाख। इसके ऊपर प्रीमियम दिया है, ऐड प्रीमियम। देखो प्रीमियम कितना दिया है, जरा देख लेते हैं क्वेश्चन में एक बार। प्रीमियम आपको दिया है एडजस्टमेंट नंबर 1 में 10% का प्रीमियम दिया है, 10%। तो अभी सिंपल है, 10% प्लस कर देंगे तो आपको आंसर आ जाएगा। चलो यहाँ पे लिखता हूँ मैं, ऐड प्रीमियम कितना परसेंट? 10%। अगर हम 1 लाख का 10% ढूंढे तो it will be 10,000 and we have to add this 1 lakh plus 10,000 will be 1 lakh 10,000. I hope this calculation is very simple and you are clear with the calculation. The next point will be the preference shareholders. तो अभी हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स लिख देंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, फिर इसका भी कैलकुलेशन कर लेंगे। चलो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स लिख दिया, अभी को अंडरलाइन कर रहा हूँ। अभी ध्यान से एडजस्टमेंट में जाते हैं। प्रेफरेंस के लिए रेशो नहीं होता है। एडजस्टमेंट नंबर सेकेंड, पहले आपके क्वेश्चन में प्रेफरेंस देखो कितना दिख रहा है, 4 लैक्स दिख रहा है हमें। तो अगर हम 4 लैक्स को के फेस वैल्यू से डिवाइड करें, 4 लैक्स को किससे डिवाइड करना है? फेस वैल्यू से। प्रेफरेंस का फेस वैल्यू 100 है, अगर हम 4 लैक्स को 100 से डिवाइड करें तो हमें कितने शेयर्स आते हैं? 4000। अभी हम एडजस्टमेंट पढ़ेंगे। तो एडजस्टमेंट में बोला है कि 10% preference share holders will be issued 11% preference shares of rupees 100 each at 5% premium. ध्यान से, ना इधर इशूड का रेशो है ना हमारे पास हेल्ड का रेशो है। प्रेफरेंस में यूजुअली रेशो नहीं दिया होता, प्रेफरेंस में हमें डायरेक्टली कैलकुलेशन करना पड़ता है, डायरेक्टली लिखना है, सिर्फ आपको डिविडेंड का परसेंटेज चेंज करके देंगे। देखो अभी क्वेश्चन में 10% था और हम कितना परसेंट देने वाले हैं? 11। तो हमने सबसे पहले क्या किया, 4 लैक्स को भी divided by the face value 100, तो 4 लैक्स को अगर मैं 100 से डिवाइड करूँ तो हमें कितना आंसर मिलता है?
दैट इज 4000 शेयर्स मिल गया, ठीक है। तो अभी मैं सिर्फ इसको प्रेजेंट करने वाला हूँ, ध्यान से समझो, और प्रीमियम 5% का है, तो अभी इसको मैं लिख रहा हूँ ध्यान से। दूसरा क्वेश्चन भी करना है हमको, वो नीचे अवेलेबल है ऑलरेडी। तो यहाँ पे लिखेंगे 4000 कॉमा 11% हम देंगे, 11% preference shares of rupees 100 each, 10 नहीं 100। तो 4000 into 100 the amount will be 4 lakhs in the inner side. इसके ऊपर भी प्रीमियम बोला है, इसके ऊपर प्रीमियम है how much percent, 5% का प्रीमियम है। तो 4 लैक्स के ऊपर अगर हम 5% कैलकुलेट करेंगे तो इट विल बी 20,000 का प्रीमियम। 4 लैक्स प्लस 20,000 कितना आ जाएगा, 4 लैक्स 20,000। फिर आपको करना क्या है, फिर आपको ऐड करना है, ठीक है। इक्विटी का आंसर मिल गया, के बाद प्रेफरेंस का भी आंसर मिल गया। इक्विटी और प्रेफरेंस दोनों को ऐड कर लो, आपको आंसर आ जाएगा। That will be your final answer and this answer will be called as purchase consideration, ठीक है। 4,20,000 प्लस 1,10,000, तो आंसर आ जाएगा 5,30,000। आ जाएगा 5,30,000। So this is our purchase consideration we have calculated of the first question. I hope this calculation is clear to all of you. It's very simple. We have to see the percentage premium and accordingly calculate on the value. तो परसेंटेज प्रीमियम ये हमारा एग्जाम्पल नंबर 1 था जिसमें प्रीमियम परसेंटेज में दिया था। अगर प्रीमियम पर शेयर में देंगे फिर क्या करेंगे, देखो ये क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने, X limited acquired Y limited. I think first question से अभी आपको मैटर क्लियर हुआ है। क्या बोला है यहाँ पे, एक्स लिमिटेड और वाई लिमिटेड के बारे में कुछ बताया है। बोला X limited acquired Y limited, तो वाई लिमिटेड का बिजनेस एक्स ने एक्वायर्ड कर लिया, मतलब X will be new company and Y will be old company. Y क्या बनेगा, ओल्ड कंपनी बन जाएगा। So it's not, uh, the same part which we have solved in the previous one. Uh, बाकी सारे पॉइंट्स तो सिमिलर है, आपको यहाँ पे चेंज बताता हूँ। देखो चेंज क्या है, इक्विटी का अमाउंट दिया है, प्रेफरेंस दिया है, एडजस्टमेंट पढ़ते हैं। The equity share holders were issued 1 share for every 3 shares held of rupees 10 each at rupees 15। ये नया पॉइंट है, प्रीमियम परसेंटेज में नहीं है, प्रीमियम ना पर शेयर में है। तो ये पर शेयर कैसे कैलकुलेट करना है वही सीखेंगे। दो लेवल्स है, दो में से एक लेवल आपके पेपर में पूछा जाएगा। सेकेंड अगर प्रेफरेंस का देखा, देखो प्रेफरेंस का 100 है, यहाँ पे 110 है, यहाँ पे भी आपको पर शेयर का प्रीमियम है। डिफरेंस लेना है, अगर हम देखें 10 का 15 दिया है, मतलब इस क्वेश्चन में इक्विटी का 5 रुपया प्रीमियम है। प्रेफरेंस में देखो 100 का 110 दिया है, मतलब इस क्वेश्चन में इस पॉइंट में प्रेफरेंस में 10 रुपीज़ पर शेयर का प्रीमियम है। ठीक है, चलो सेम वे से अभी हम कैलकुलेट करना सीखेंगे जो हमने लास्ट क्वेश्चन में किया वैसा ही। क्या लिखेंगे सबसे पहले हेडिंग हमारा कैलकुलेशन ऑफ परचेस कंसिडरेशन किसके लिए ढूंढेंगे purchase consideration? Old company. Who is old company? Y limited is old company. इसको अंडरलाइन कर लेते हैं, फिर हमारे पॉइंट्स पे जाएंगे। ठीक है, अभी हम पहले ही कैलकुलेट कर लेते हैं नंबर ऑफ शेयर्स। देखो 3 लाख दिख रहा है आपको यहाँ पे, 3 लाख को अगर हम 10 से डिवाइड करेंगे तो एक ज़ीरो सिर्फ कम, कम करना है। यहाँ पे कितने शेयर्स आएंगे? 30,000 शेयर्स आएंगे। प्रेफरेंस देखो 5 लाख से 100, अगर हम 5 लाख को 100 से डिवाइड करेंगे तो कितने शेयर्स आएंगे? 5,000 शेयर्स आएंगे। तो थ्री थर्टी थाउजेंड और 5,000 शेयर्स ऑलरेडी ढूंढ लिए, मतलब बाद में फिर कैलकुलेशन ना करना पड़े। चलो अभी इसको हम प्रेजेंट करते हैं। सबसे पहले इक्विटी शेयर होल्डर्स, तो हेडिंग लिख रहा हूँ इक्विटी शेयर होल्डर्स को अंडरलाइन करेंगे, देन प्रेजेंट कर लेंगे। रेशो हमारा कंसेप्ट क्या बोलता है? हेल्ड इज टू इशूड। चलो फिर हेल्ड इज टू इशूड लिख देते हैं, हेल्ड इज टू इशूड। क्या रेशो था? 1 share for every 3 shares held. तो हेल्ड के सामने 3 आ जाएगा, इशूड के सामने 1 आ जाएगा। और हमारे पास कितने शेयर्स हमने कैलकुलेट कर लिए थे, अब भी मैंने आपको बताया 30,000 शेयर्स। तो 3 के बदले में कंपनी 1 देगा, तो 30,000 के बदले में कितने शेयर्स मिलेंगे? बहुत सिंपल कैलकुलेशन है। तो इसका आंसर फिर से आपको मिलेगा 10,000। तो 10,000 equity shares of rupees 10 each, तो अमाउंट आ जाएगा 1 लाख। तो 1 लाख में लिख रहा हूँ। इसके ऊपर अभी प्रीमियम ध्यान से समझना, प्रीमियम ही इंपॉर्टेंट है। देखो हमने क्या देखा, 10 रुपये का फेस वैल्यू है और बोल रहा है कि 15 रुपीज़ में इशू किया, तो 10 और 15 का डिफरेंस कितना? 5। तो स्टूडेंट्स कहाँ गलत होते हैं, 5% प्रीमियम ढूंढ लेते हैं। 5% नहीं ढूंढना है, it is 5 rupees पर शेयर। तो how to calculate this, 10,000 multiplied by 5 करना है। ध्यान से 10,000 मल्टीप्लाइड बाय 5 आपको करना है। तो 10,000 इंटू 5 करेंगे तो 50,000 आएगा। 5% मत कर लेना, गलत हो जाओगे। तो this is the important point, that is per share premium. तो टोटल विल बी 1,50,000। ठीक है, अभी प्रेफरेंस का पढ़ लेते हैं। देखो प्रेफरेंस भी हमने ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया। प्रेफरेंस के लिए नंबर ऑफ शेयर ऊपर मैंने आपको कैलकुलेट करके दिखाया। देखो 5,000 शेयर्स आए थे, अभी हमको 5,000 शेयर्स मिल गए। अभी एडजस्टमेंट में देखते हैं क्या बोल रहा है। Adjustment number second, 11% preference share holders will be issued 12% preference shares of rupees 100 each, of 100 each दो बार हो गया, एट रुपीज 1010, मतलब 110 में इशू कर रहा है तो 100 का 110, 10 रुपया प्रीमियम है। ठीक है, अभी प्रेफरेंस का लिखता हूँ नेक्स्ट लाइन में। यहाँ पे आएगा हमारा preference share holder, equity share holder हो गया। अभी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, ठीक है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को भी अंडरलाइन करेंगे। क्या बोल रहा है, कितने शेयर्स, 5000 फाइव थाउजेंड कितना परसेंट है, जरा परसेंट भी एक बार देख लेते हैं एडजस्टमेंट में। ग्यारह परसेंट के बदले में कितना परसेंट मिलेगा, बारह परसेंट मिलेगा। तो सिर्फ percentage we have to change. तो five thousand comma twelve percent preference shares of rupees hundred each, तो वैल्यू विल बी फाइव लैक्स। फिर नेक्स्ट लाइन में इसका प्रीमियम, ऐड प्रीमियम, प्रीमियम कितना होगा, हंड्रेड और हंड्रेड और एक सौ दस, मतलब दस रुपया प्रीमियम हमने कैलकुलेट किया। तो फाइव थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाय टेन करना है। फाइव थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाय टेन करोगे, यहाँ पे भी फिफ्टी थाउजेंड का ही premium, five lakhs plus fifty thousand will be five lakh fifty thousand. That's it. Have completed the per share also. तो इनको अभी हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो फाइव लाख फिफ्टी हमको मिल गया, और पहले कितना आंसर मिला था, पहले हमको मिला था वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो आपको क्या करना है, प्लस करना है, फाइव लाख फिफ्टी प्लस वन लाख फिफ्टी, तो that will be the final answer as seven lakhs. तो हमें सेवन लैक्स जो वैल्यू मिला है, this is the value of purchase consideration. तो we have completed the question number second also, and the question number second is related with per share. Question number first is related with the premium in percentage. So there are two levels. This method which we have solved is called as net payment method, जहाँ पे आपको शेयर्स में पेमेंट करना पड़ता है, तो वो आपको ध्यान रखना है। नेट पेमेंट मेथड में परचेस कंसिडरेशन इस तरीके से कैलकुलेट होता है। तो that's it from this video. Next time मिलेंगे नेट असेट्स मेथड।
To have discussion on the chapter number second of financial accountants, and the name of the chapter is Underwriting of Shares and Debentures. Very interesting topic, very simple to score, and you can score easily full marks in this chapter. तो हमने foreign currency transaction AS 11 का जो चैप्टर था हमारा, that was been completed. I have also given you some practice questions, तो पीडीएफ आपने डाउनलोड कर लिया होगा। प्रैक्टिस क्वेश्चन से प्रैक्टिस करते रहे ताकि जितने भी बेसिक्स है चैप्टर से रिलेटेड वो सारे आपके रिवाइज हो सके। तो आज हम शुरू करेंगे हमारे चैप्टर नंबर सेकेंड के साथ, एंड चैप्टर नंबर सेकेंड जो है that is called as underwriting of shares and debentures. तो first of all we should understand the important concept of underwriting of shares and debentures so that the chapter will be very much easier for you to understand and the practical questions will be on your fingertips then. So first of all, we will understand what is underwriting.
पहले हम ये समझते हैं कि अंडरराइटिंग का मीनिंग क्या है। अब अंडरराइटिंग का मीनिंग अगर आपको समझ में आ गया तो ये चैप्टर बहुत इजी है। और अंडरराइटिंग का मीनिंग समझाने के लिए will be taking an example so that आपका थोड़ा सा जो पॉइंट है वो क्लियर हो सके। देखो, अगर हम बात करें से फॉर एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ, एक एग्जाम्पल लेंगे सो that आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए। एक कंपनी है, there is a company and we will take the name of the company as XYZ company. XYZ नाम की एक कंपनी है जो नई कंपनी है, न्यू कंपनी है, और ये जो XYZ नाम की कंपनी है ये मार्केट में शेयर्स इशू करना चाहती है। XYZ company wants to issue shares in the market, they want to issue shares to the public. तो the first question comes in your mind, shares issue करना पब्लिक को क्या इतना सिंपल है? आप जानते ही है बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। हर्षद मेहता स्कैम आपने देखा ही होगा वेब सीरीज। तो बहुत सारे इसमें पॉइंट अराइज होते हैं। सेबी के बहुत सारे गाइडलाइंस है, बहुत सारे रूल्स है, बहुत सारे रेगुलेशंस है। अगर हम बात करें तो क्या है, बहुत सारा रिस्क है, बहुत सारा रिस्क है। इसका रिस्क है नॉन सब्सक्रिप्शन का रिस्क है। इसका रिस्क है नॉन सब्सक्रिप्शन का रिस्क है। मतलब अगर हमने शेयर्स इशू करने चाहे और जो पब्लिक थी उन्होंने हमारे शेयर्स को परचेज ही नहीं किया तो प्रॉब्लम अराइज हो जाएगा। और ये प्रॉब्लम होने की वजह से हमारे कंपनी का जो गुडविल होगा, XYZ का जो गुडविल होगा वो मार्केट में कम होगा। That is why there is a problem that whenever company wants to issue shares to the public, there is a problem of non subscription. ये सबसे बड़ा इशू फेस होता है नॉन सब्सक्रिप्शन का। और अगर हम एक नए रूल की बात करें जो इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 में आया लाया है, एंड that is कि 90% ऑफ द शेयर्स जो है, 90% ऑफ द शेयर्स जो होंगे, जो इशूड होंगे, अगर वो सब्सक्राइब नहीं हुए, 90% सब्सक्रिप्शन होना चाहिए। अगर 90% ऑफ द शेयर्स जो इशू हुए वो सब्सक्राइब नहीं हुए विद इन 120 डेज, 120 दिन के अंदर अगर वो सब्सक्राइब नहीं हुए तो जितने भी पैस-, पैसे हमें मिले होंगे, जितने भी लोगों ने पैसे इन्वेस्ट किए होंगे शेयर्स परचेस करने के लिए, उनका फुल अमाउंट हमें रिफंड करना पड़ता है।
Full amount should be refunded. When it will be refunded? If 90% of the issue is not subscribed within 120 days. 120 दिन के अंदर अगर सब्सक्रिप्शन 90% का नहीं हुआ तो पूरा का पूरा पैसा हमें रिफंड देना पड़ेगा। And that is why there is lot of risk. और ये जो रूल आया है 2013 के इंडियन कंपनीज एक्ट में, उसके वजह से प्रॉब्लम अराइज होता है कि कंपनी जब शेयर्स इशू करना चाहेगा तब सबसे पहला तो प्रॉब्लम होता है नॉन सब्सक्रिप्शन का। सेकेंड जो प्रॉब्लम होता है वो ये रूल है नहीं 90% ऑफ द सब्सक्रिप्शन होना ही चाहिए 120 दिन के अंदर, वरना सारा का सारा पैसा हमको रिफंड करना पड़ेगा। फिर इधर होती है हीरो की एंट्री, और जो हीरो है हमारे लिए इस चैप्टर में वो है कुछ पर्सन्स। चलो हम पर्सन से एग्जाम्पल लेंगे। समझो हमारे लिए यहाँ पे हीरो है तीन लोग, एक है हमारा ए, सेकंड है हमारा बी और थर्ड है हमारा सी। ये लोगों का मार्केट में काफ़ी अच्छा होल्ड है, ये लोग मार्केट में काफ़ी ज़्यादा फेमस है, काफ़ी काफ़ी अच्छे रिलेशन है। They can be joint stock company, they can be partnership, they can be financial institutions who have a lot of hold in the market, who have a lot of points related to market, everybody knows them, that is why the point arises. तो ये तीन लोग हमारे लिए हीरो बन गए। ये तीन लोगों ने कंपनी को क्या कहा कि कोई प्रॉब्लम नहीं, आप डायरेक्टली अगर मार्केट में इशू करने जाओगे पब्लिक को तो सबसे प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो जाएगी कि नॉन सब्सक्रिप्शन हो सकता है और जो 90% वाला रूल है वो आपको प्रॉब्लम देगा। तो इसीलिए कंपनी क्या करता है, कंपनी इन पर्सन्स के पास जाता है और इन पर्सन्स को बोलता है कि आप हमारे शेयर्स को परचेस कर लो, आप गारंटी ले लो। तो ये पर्सन्स कहते हैं कि हम आपके शेयर्स को बेचने की गारंटी लेते हैं और क्या करते हैं, एक एग्रीमेंट कर लेते हैं। They are doing an agreement. तब कंपनी क्या करता है, कंपनी इन लोगों के पास जाता है बिकॉज इनका काम ही वो है कि शेयर्स को सब्सक्राइब करके देना, बिकॉज एवरीबडी नोज देम। वो लोग कंपनी के बिहाफ पे शेयर्स को मार्केट में बेचेंगे और ये जो 90% वाला रूल है पे कंपनी फंस ना जाए या नॉन सब्सक्रिप्शन के क्लॉज में फंस ना जाए, इसलिए they will take the guarantee. So since they are taking a guarantee, there is an agreement between the company and the persons. तो इन्हीं पर्सन्स को बोला जाता है अंडरराइटर्स।
आई होप कि आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ है। इन्हीं पर्सन्स को बोला जाता है underwriters and everybody knows that कोई भी आज फ्री में काम नहीं करता। तो इनको क्या कंपनी के बेसिस पे इनको कमीशन दिया जाता है। Company will pay them commission and this commission is called as underwriting commission. इसको क्या बोला जाता है? This is called as underwriting commission. तो अंडरराइटिंग कमीशन, ये कमीशन कंपनी पेमेंट करेगा उन पर्सन्स को। They might be joint stock company, can be partnership firm और द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। अब ए, बी और सी हमारे लिए इस चैप्टर के हीरो है because they are the underwriters, they are taking the responsibility for selling the shares to the public and company problem में ना फंस जाए नॉन सब्सक्रिप्शन के, या फिर, अ, जो हमारा रूल है उसमें ना फंस जाए, इसीलिए वो लोग क्या करते हैं, कंपनी के बेसिस पे शेयर्स को बेचने का एक टारगेट लेते हैं कि हम इतने इतने शेयर्स को बेचेंगे। तो अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, मैं आपको और एक पॉइंट इसमें बताता हूँ। समझो से फॉर एग्जाम्पल हमारी जो कंपनी थी X Y Z, X Y Z ये जो कंपनी थी ये टू लाख शेयर्स इशू करना चाहती थी। They want to issue two lakh shares, ठीक है, टू लाख शेयर्स इशू करना चाहती थी। ए ने कहा कि I will be taking the responsibility to share, sell one lakh fifty thousand shares. मतलब एक ए ने क्या कहा है कि मेरा मार्केट में इतना होल्ड है कि मैं एक लाख पचास हजार शेयर्स आपके बेच दूंगा, ठीक है। फिर बी ने कहा मेरा ए जितना होल्ड नहीं है लेकिन मैं आपके थर्टी थाउजेंड शेयर्स को बेचूंगा, I will be selling your thirty thousand shares. Similarly C ने क्या कहा, I will be selling your twenty thousand share, ठीक है। मतलब इन तीनों ने एक रेस्पॉन्सिबिलिटी ले ली कि X Y Z company wants to issue two lakh shares and I will be taking the responsibility of selling one lakh fifty thousand shares. B will take the responsibility to sell thirty thousand shares and C will take the responsibility to sell twenty thousand shares. अगर A one lakh forty thousand he shares को बेच पाया तो जो दस हजार शेयर्स है वो ए खुद परचेस कर लेगा, मतलब कंपनी नॉन सब्सक्रिप्शन में नहीं फंसेगी। बी बोलता है मैं थर्टी थाउजेंड शेयर्स बेचूंगा, अगर वो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड थे शेयर्स भी बेचा उसने तो वन थाउजेंड शेयर्स वो खुद परचेस कर लेगा। सी जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स बेचना चाहता है, उसने अगर नाइनटीन थाउजेंड बेचे तो भी वन थाउजेंड शेयर्स वो खुद परचेस कर लेगा, मतलब कंपनी को कोई भी प्रॉब्लम केस नहीं होगा। अभी ये लोग इतना जो भी सेल करने वाले हैं उसके बदले में मैंने अभी आपको बताया they are charging commission. They are charging what? They are charging commission. और as per the Companies Act 2013 commission के ऊपर रेस्ट्रिक्शन है। अगर हम शेयर्स की बात करें तो 5% ऑन शेयर्स कमीशन मिलेगा।
मतलब अंडरराइटर्स को पेमेंट करना पड़ेगा। और अगर डिबेंचर्स की बात करें तो थोड़ा सा रिस्क कम है, तो 2.5% डिबेंचर्स पे कमीशन हमें पेमेंट करना पड़ेगा अंडरराइटर्स। एंड याद रखना ये जो दो जो कमीशन की बात करेंगे हम, commission is always calculated as a percentage on issue price. जो भी आपकी इशू प्राइस होगी पे कमीशन जो है वो कैलकुलेट किया जाएगा। अब 1,50,000 शेयर्स ए ने बोला कि I will be taking the responsibility, B ने 30,000 शेयर्स और सी ने 20,000 शेयर। अब मार्केट में शेयर्स थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अभी। अब मार्केट में शेयर्स इन्होंने बेचना शुरू कर दिया। अब कंपनी को कैसे पता चलेगा कि ए ने कितने शेयर्स बेचे हैं? ए ने कहा था 1,50,000, लेकिन बाद में सब कुछ मिक्स हो जाएगा, ए ने बेचे, बी ने बेचे या सी ने बेचे, किस तरीके से पता चलता है? तो उसके लिए क्या होता है, उसके लिए ए जब अपने शेयर्स को बेचेगा तब उसके ऊपर ए का स्टैंप मार के देगा। A will put his stamp so that it will be an identification for the company कि इतने शेयर्स ए ने बेचे। जब बी अपने शेयर्स बेचेगा तो बी भी उसका एक स्टैम्प करके देगा कि this is my stamp, so that company should know. And similarly it will be done by C also, वो भी अपना एक स्टैम्प कंपनी को पता चलना चाहिए इसके बेसिस पे देगा। अब ध्यान से कंसेप्ट समझना, जिस शेयर्स पे किसी भी अंडरराइटर्स का स्टैम्प होगा उसे हम इस चैप्टर में कहते हैं marked applications. It is called as mark applications. मतलब मार्क एप्लीकेशंस का मतलब ये होता है कि इतने शेयर्स किसी न किसी अंडरराइटर्स ने सेल किए हैं, जिस किसी का भी उसके ऊपर स्टैम्प होगा वो स्टैम्प के बेसिस पे पता चलेगा कि इतने शेयर्स ए ने सेल किए, इतने शेयर्स बी ने सेल किए। Similarly the procedure goes on. और जिस किसी एप्लीकेशंस पे किसी का मार्क नहीं होगा उसे हम कहेंगे unmarked applications. This is the concept of underwriting of shares. काफी सिंपल तरीके से आपको इसका कंसेप्ट समझाया है। आई होप कि you have understood the basic concept कि अंडरराइटर्स का रोल क्यों आता है। अंडरराइटर्स का रोल इसीलिए आता है कि कंपनी डायरेक्ट पब्लिक को शेयर्स बेचने जाएंगे तो there will be a problem of non subscription and there will be also problem of 90% of the subscription होना चाहिए। नहीं हुआ 120 दिन के अंदर तो पूरा का पूरा पैसा रिफंड करना पड़ेगा। इसीलिए रोल आता है अंडरराइटर्स का। तो अंडरराइटर्स क्या करते हैं, रेस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं और कंपनी के साथ एक एग्रीमेंट कर लेते हैं कि हम आपके शेयर्स को बेच के देंगे, उसके बदले में आप हमें कमीशन देना, and that commission is called as Underwriting commission. तो कभी-कभी एक पॉइंट अराइज होता है यहाँ पे कि अंडरराइटर्स कहते हैं कि हम आपके शेयर्स पब्लिक को नहीं बेचेंगे, हम आपके शेयर्स खुद ही परचेस कर लेंगे। तो that is called as the firm underwriting. वो हम आगे कंसेप्ट सीखेंगे। तो ये थोड़ा सा आपको एग्जांपल से मैंने क्लियर किया है, अब काफी इजी जाएगा आपको समझने के लिए व्हाट इज अंडरराइटिंग। देखो, an underwriting agreement is an agreement between company and certain party known as underwriter. तो अभी हमने कंसेप्ट से समझ लिया है कि एग्जाम्पल से लिया है कंसेप्ट क्या है। Underwriter agrees to take up the whole or part of the securities which may not be subscribed by the public for the agreed consideration, which is known as underwriting commission. Obviously underwriters free में काम तो करने वाले हैं नहीं, जो भी वो एग्रीमेंट कंपनी के साथ करते हैं, जो भी शेयर्स बेचने का काम करते हैं, उसके बदले में they charge something and the something is called as underwriting commission. तो ये होता है underwriting commission. Next we have learned about the mark applications. तो मार्क एप्लीकेशंस क्या कहते हैं? Underwriters who have taken obligation often refers their clients to subscribe the shares of company whose issue is underwritten by the underwriters. The forms of such clients are mark. तो मैंने आपको कहा था कि ए अगर कुछ शेयर्स बेचता है तो कंपनी को कैसे पता चलेगा कि ये ये शेयर होल्डर्स जो है वो ए ने भेजे हुए हैं, तो उसके लिए ए जो एप्लीकेशन पे मार्क कर लेगा, खुद का स्टैंपिंग कर लेगा, and that is why it is called as mark application. तो ऐसे एप्लीकेशन जिसके ऊपर अंडरराइटर का मार्क होता है, that type of applications are called as mark applications. और ऐसे एप्लीकेशन जिसके ऊपर किसी का भी मार्क नहीं होता, that is called as unmark application. So अगला कंसेप्ट पढ़ते हैं unmark application. The application forms received by the company without any stamp of any of the underwriters are known as unmarked applications. मतलब वो डायरेक्टली कंपनी ने सेल किए हुए किए हुए शेयर्स होंगे जो किसी भी अंडरराइटर्स ने शेयर, शेयर्स को सेल नहीं किया है, ऐसे कंसेप्ट को बोला जाता है अनमार्क एप्लीकेशन। तो the underwriter if sell the shares, he will put the stamp of his own so that company identifies कि this underwriter has sold his shares, but whenever there is no stamping done on the application, then it will be called as unmarked applications. तो जो अनमार्क एप्लीकेशन होगा उसका भी बेनिफिट कंपनी क्या करता है, खुद के पास नहीं रखता, बिकॉज अंडरराइटर ने बोला था कि हम इतने इतने शेयर्स बेचेंगे, इसलिए जो जिस शेयर्स के ऊपर किसी भी अंडरराइटर का मार्क नहीं होता उसका भी बेनिफिट, अनमार्क एप्लीकेशन का भी बेनिफिट कंपनी क्या करता है, अंडरराइटर्स को ही देता है। उनके ग्रॉस लाइबिलिटी का जो रेशियो होता है उसके बेसिस पे सबको उसका बेनिफिट मिल जाता है। तो that is the important point. Types of underwriting की बात करेंगे, इसको हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। Conditional under underwriting, conditional under underwriting की बात करेंगे तो underwriting agrees to take up agreed proportion of shares not taken by the public. मतलब कुछ प्रपोर्शन ऑफ शेयर्स यहाँ पे अंडरराइटर्स लेने का काम करेंगे, that is called as the conditional underwriting. The liability of the underwriter is conditional, he is liable only when the issue is under subscribe. वो लोग लायबल होंगे, कभी लायबल, लायबल होंगे तभी जब कंपनी का इशू जो रहेगा वो अंडर सब्सक्राइब होगा। अगर इशू सब्सक्राइब हो जाएगा, फुल्ली सब्सक्राइब हो जाएगा तो अंडरराइटर का रोल नहीं आएगा। लेकिन अगर इशू अंडर सब्सक्राइब होगा तो अंडरराइटर कहेंगे कि बाकी के शेयर्स हम लोग परचेस कर लेंगे। सेकेंड होता है फर्म अंडरराइटिंग। फर्म अंडरराइटिंग में मैंने आपको थोड़ा सा कंसेप्ट बताया, इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन हम करेंगे तो और डिटेल में पढ़ेंगे। फर्म अंडरराइटिंग में क्या होता है, अंडरराइटर्स कहते हैं कि इस कंपनी में मैं ही खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा तो मैं ही आपके शेयर्स परचेस कर लेता हूं, मैं किसी बाहर वाले पब्लिक को ये शेयर्स नहीं बेचूंगा। That is called as firm underwriting. Further अगर बात करें तो नेक्स्ट इज फुल अंडरराइटिंग। तो फुल अंडर अंडरराइटिंग की बात करेंगे तो when the entire issue is underwritten it is called as full under underwriting. मतलब एक लाख शेयर्स कंपनी इशू करना चाहता था, पूरा का पूरा इशू अंडरराइटर ने अंडर रिटर्न कर लिया है, तो उस केस में it is called as full underwriting. ऐसे केस में जो बेनिफिट होता है वो अंडरराइटर्स को ही दिया जाता है as per the gross liability. In such a case the benefit of unmarked applications is given to the underwriters in the ratio of gross liability. तो मैंने आपको पहले भी कहा था फुल अंडरराइटिंग। उसके बाद होता है पार्शियल अंडरराइटिंग। पार्शियल मतलब क्या होता है, when only a part of the issue is underwritten, तो कुछ पार्ट ही अंडर रिटर्न है, पार्शियल अंडरराइटिंग उसे हम कहते हैं। That is the point. In such a case the benefit of unmarked application is given to the company first. ऐसे केस में अनमार्क एप्लीकेशन का जो भी बेनिफिट होगा वो कंपनी को पहले दिया जाता है और बाकी अगर कुछ सरप्लस बचता है फिर अंडरराइटर्स में उनके ग्रॉस लाइबिलिटी के बेसिस पे डिवाइड होता है। This is all theoretical concept. मैंने तो आपको एग्जाम्पल से सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी है। आई होप कि एग्जाम्पल से ही आपको सब कुछ समझ में आया होगा। जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे तो और थोड़ा सा इसको ओवरव्यू लेते रहेंगे इसका, जो हमने कंसेप्ट आज पढ़े हैं। Next is sole underwriting. Sole underwriting का मतलब when the issue is underwritten by only one underwriter, सिर्फ एक ही अंडरराइटर है। मैंने आपको तीन अंडरराइटर्स का एग्जाम्पल लेके बताया था, अगर एक अंडरराइटर रहेगा तो उसे हम सोल अंडरराइटिंग कहेंगे। Next is joint underwriting. Joint मतलब दो तीन, जैसे हमने अभी एग्जांपल लिया था तीन अंडरराइटर्स का, तो तीन अंडरराइटर्स रहेंगे, दो अंडरराइटर्स रहेंगे, तो that will be called as joint underwriting. तो इस चैप्टर को हम एफ ई एफ के नाम से भी जानते हैं, इस चैप्टर को हम फॉरेन करेंसी के नाम से भी जानते हैं, और बड़ा नाम तो आपने अभी देखा ही होगा, that is accounting of transactions of foreign currency.
So that's it from.
So इस वीडियो में हम क्या सीखेंगे, इस वीडियो में हम इस चैप्टर का बेसिक्स सीखेंगे, what is the basics related with the foreign currency part.
Uh, what are the kinds of questions which will be expected in your examination and the points, uh, related to the questions or the basics of the part which you have to remember while solving all the questions. So all these points we are going to learn in much detail. So ध्यान से देखते रहे और अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप मुझे चैट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और जैसे मैंने आपको कहा है कि हर एक चैप्टर होने के बाद एक लाइव सेशन हम लेंगे, तो उसी के बेसिस में हम कंटिन्यू करेंगे। तो शुरू करते हैं, uh, with new points, that is foreign currency. तो देखो, अगर फॉरेन करेंसी की बात करें तो फॉरेन करेंसी का जो चैप्टर है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज अगर हम बिजनेस करते हैं तो बिजनेस एक ही कंट्री के रिलेटेड रेस्ट्रिक्ट नहीं होता। अगर हम बिजनेस बड़े लेवल पे करना चाहते हैं तो हम बिजनेस डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में कर सकते हैं। सो, इस चैप्टर में आपको सबसे पहली चीज़ जो याद रखनी है and that is accounting standard 11। So ये बहुत सारे पेपर में ऑब्जेक्टिव्स में पूछा जाता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 11 जो है that deals with the foreign currency transactions. All those parts related with foreign currency transactions is covered as per accounting standard 13. Foreign currency क्या है? बेसिकली अगर हम इंडिया की बात करें तो अगर हम इंडिया से किसी फॉरेन कंट्री में गुड्स को सेल कर रहे हैं तो उस केस में फॉरेन करेंसी इन्वॉल्व होती है, बिकॉज हम जो पेमेंट रिसीव करेंगे वो फॉरेन करेंसी में होगा। समझो इंडिया ने अमेरिका को गुड्स एक्सपोर्ट किए तो अमेरिका की करेंसी जो यूएस डॉलर्स है उसके बेसिस पे हमें पेमेंट रिसीव होगा। तो दैट इज वाई ये फॉरेन करेंसी का कंसेप्ट अराइज होता है। एक एक करके आगे पढ़ेंगे। तो first point you have to remember that accounting standard 11 deals with the foreign currency transactions. So all of you are aware about the concept of export and import. It is very easy because all of you are knowing that कि whenever we are, uh, selling the goods from one country to another country, that concept is called as export. And whenever we are purchasing some goods from other countries, that is called as import. तो हम क्या करते हैं, हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट ऐसे दो पॉइंट्स इस पूरे चैप्टर में पढ़ते हैं। एक है आपका एक्सपोर्ट, दूसरा है आपका इंपोर्ट। जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तब हम गुड्स का क्या करते हैं, तब हम गुड्स का सेल करते हैं और हमें कैश जो है वो रिसीव होता है, मतलब बैंक में हमारे पैसे इनफ्लो होते हैं। अगर हम इंपोर्ट की बात करें तो इंपोर्ट में क्या करते हैं, हम, हम गुड्स को परचेस करते हैं। व्हाट वी आर डूइंग, हम गुड्स को परचेस करते हैं। एंड सिमिलरली यहाँ पे हम कैश का क्या करेंगे, यहाँ पे हम कैश का पेमेंट करेंगे, तो कैश का क्या होगा, यहाँ पे आउटफ्लो होगा। ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। Some important points you have to, uh, learn in this chapter is average rate, because ये थोड़े थोड़े इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स है।
एक है आपका एवरेज रेट, दूसरा है क्लोजिंग रेट और तीसरा है आपका कंसेप्ट एक्सचेंज डिफरेंस। देखो एवरेज रेट की बात करें तो एवरेज रेट क्या होता है, एक होता है आपका ओपनिंग रेट और एक होता है आपका क्लोजिंग रेट। अगर हम ओपनिंग और क्लोजिंग रेट को प्लस करके उसको डिवाइड कर दे टू से तो उसका एवरेज निकल जाएगा। क्लोजिंग रेट क्या होता है, क्लोजिंग रेट ये होता है कि जो क्लोजिंग करते वक्त जो रेट रहेगा वो आपका क्लोजिंग रेट माना जाएगा। और exchange difference, basically exchange difference की अगर बात करें तो जो रेट्स में डिफरेंसेस होते हैं, जैसे आज मैंने एक्सपोर्ट किया तब रेट 75 था, फिर अगर दो महीने के बाद मुझे पेमेंट मिला तब रेट 75 का 74 भी हो सकता है या 75 का 76 भी हो सकता है। तो ये जो रेट में फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं, ये जो रेट में डिफरेंसेस आ रहे हैं, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे एक्सचेंज डिफरेंस। तो that is the basic point which you have to remember. आगे बढ़ते हैं, which transactions need to be translated. ऐसे कौन से ट्रांजैक्शंस है जिनको ट्रांसलेट करना ज़रूरी होता है। अगर हम एक ही स्टेट में गुड्स बेचेंगे या अगर हम इंडिया में एक ही कंट्री में गुड्स बेचेंगे तो इसमें तो कोई फॉरेन करेंसी का इन्वॉल्वमेंट ही नहीं है। स्टेट में बेचो या कंट्री में बेचो, सभी जगह पे करेंसी तो इंडियन रुपीज़ ही चलता है। तो बेसिकली ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर में हमें ये चेक करना है कि हम कौन से कंट्रीज से गुड्स को एक्सपोर्ट कर रहे हैं या कौन से कंट्रीज के बेसिस पे गुड्स को इंपोर्ट कर रहे हैं। तो basically export and import from one country to another country involves in foreign currency transactions. तो फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शंस यहाँ पे इन्वॉल्व होंगे। सबसे पहले आपका इंपोर्ट गुड्स, तो whenever you are importing, whenever you are purchasing any kind of goods, then that kind of transactions are related with foreign currency. Second जो है that is called as export goods. तो whenever you are exporting any kind of goods, तो that is also involved in foreign currency transactions because you are selling the commodities, you are selling the uh, goods to the other countries and you are receiving payment in their currency and which will be further converted into our currency. तो that is why foreign currency transactions are involved over here. Then the next point is purchasing fixed goods. तो फिक्स अगर गुड्स कुछ परचेस कर रहे हो तो भी फॉरेन करेंसी हो सकता है। फिर taking loan to purchase fix assets, तो टेक अगर आप लोन ले रहे हो फॉरेन करेंसी के बेसिस पे फिक्स असेट्स को परचेस करने के लिए तो भी वो फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शंस में कवर अप हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अभी एक्सपोर्ट के बेसिस पे देखो, हम इस वीडियो में एक्सपोर्ट का ही सीखेंगे, फिर एक्सपोर्ट के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, देन इंपोर्ट में जाऊंगा ताकि आपको कंफर्टेबल हो जाए कि एक्सपोर्ट के रूल्स और इंपोर्ट के रूल्स आपस में मिक्सअप ना हो जाए। If you learn export rules first, then it will be very easy for all of you to learn the import rules. So that is why export rules we are concentrating first. तो export rules में देखो सबसे पहले क्या है, the rate at which goods are exported is called as the base rate. काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ध्यान से समझना इसको।
तो जो रेट में हम गुड्स को एक्सपोर्ट करते हैं उसे हम इस चैप्टर में क्या कहते हैं, उसे हम इस चैप्टर में बेस रेट के नाम से जानते हैं। That is called as base rate. समझो मैंने आज अमेरिका को गुड्स बेचे और जो आज का रेट चल रहा है सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर डॉलर, तो ये जो सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर डॉलर है इसे हम इस चैप्टर में बेस रेट के नाम से जानेंगे। That is the important concept जो आपको प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए यूजफुल हो जाएगा। Second is whenever goods are exported bank account is always debited. ध्यान रखना, मैंने कुछ सिंपल सिंपल ट्रिक्स आपको यहाँ पे लिख के दिए हैं। अगर आपको जर्नल एंट्रीज फ्रेमिंग में डिफिकल्टी होती है, if you are finding journal entries as difficult task, कब डेबिट करना है कब क्रेडिट करना है, तो ये कुछ सिंपल फंडाज है जो आपको याद रखना है। ये सिंपल रूल से आपको सॉल्व करने में कोई भी दिक्कत फेस नहीं होगी। तो जब कभी भी हम गुड्स को एक्सपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करना मतलब क्या करना, एक्सपोर्ट करना मतलब सेल करना। तो जब कभी भी हम गुड्स को सेल करते हैं तो आपको हमेशा याद रखना है बैंक अकाउंट हमेशा डेबिट होगा। क्यों ऐसा डेबिट होगा? देखो, गुड्स को हम सेल करेंगे तो हमारे पास से गुड्स कहाँ जाएंगे, फॉरेन कंट्री को जाएंगे, फॉरेन कंट्री को जाएंगे। फॉरेन कंट्री से हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास फॉरेन कंट्री से कैश आएगा। तो कैश हमारे पास आ रहा है, हमसे गुड्स जा रहे हैं, तो debit what comes in, what is coming in, cash is coming in. But cash आपको डायरेक्टली कैश नहीं मिलेगा, वो बैंक में जमा होगा, इसीलिए बैंक अकाउंट हमेशा डेबिट होगा। तो आपको याद रखना है bank account is always debited in case of export of goods. And, uh, अगर इंपोर्ट की बात करें तो इसके रिवर्स होगा, लेकिन इंपोर्ट अभी फिलहाल डिस्कस नहीं करते हैं, अगले बार जब इंपोर्ट के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब उसमें डिस्कशन हम कर लेंगे। फिलहाल we are more concentrating on the export rules. Further third point में जाते हैं, the difference in exchange is transfer to a separate account called as F E F account, which is also called as foreign exchange fluctuation account. ध्यान रखना, अभी आपके पास एक नया नाम आ रहा है जो आपको इस चैप्टर में बार-बार याद रखना है और बार-बार ये नाम लिया जाएगा। तो जो भी आपके डिफरेंस होंगे ट्रांजैक्शंस में, से फॉर एग्जांपल आपने सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर डॉलर में एक्सपोर्ट किया और जब पेमेंट हुआ तब पेमेंट हुआ सेवेंटी फोर पर डॉलर में, तो ये सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फोर में जो एक रुपये का डिफरेंस आया है, ये डिफरेंस एक सेपरेट लेजर में ट्रांसफर होगा एंड सेपरेट लेजर का नाम है foreign exchange fluctuation account which is called as F E F account. तो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के चैप्टर में जैसे हम कैपिटल रिडक्शन में ट्रांसफर करते थे, सिमिलरली यहाँ पे आपको फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन अकाउंट में ट्रांसफर करना है, जिसको हम शॉर्ट में एफ ई एफ नाम से जानेंगे। सो व्हाट एवर डिफरेंस, भले वो इंपोर्ट में डिफरेंस हो, भले वो एक्सपोर्ट में डिफरेंस हो, इंपोर्ट में डिफरेंस हो या एक्सपोर्ट में डिफरेंस हो, आपको कहाँ ट्रांसफर करना है, आपको ट्रांसफर करना है एक सेपरेट अकाउंट में।
जिसको हम फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन के नाम से जानते हैं, ये एक टेम्पररी अकाउंट इसी चैप्टर के लिए प्रिपेयर किया जाता है। बाद में फिर इसका जो बैलेंस होता है that is been transfer to profit and loss account. तो एफ ई एफ अकाउंट आपको याद रखना है, whether there is any profit, whether there is any loss, कोई भी प्रॉफिट हो कोई भी लॉस हो, यहीं पे ट्रांसफर वो हो। फर्दर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट में जाएंगे। अभी कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स में सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है आपका थर्टी फर्स्ट मार्च का। देखो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हर थर्टी फर्स्ट मार्च को क्लोज होते हैं, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को जब बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज होंगे तो एक नया कंसेप्ट इमर्ज कर होता है और that is called as valuation करना। मतलब ऐसा तो नहीं है कि आपकी पार्टी आपको पूरा का पूरा पेमेंट थर्टी फर्स्ट मार्च तक दे देगा, आपकी पार्टी आपको पूरा का पूरा पेमेंट थर्टी फर्स्ट मार्च तक नहीं देता होगा, तो फिर वैल्यूएशन का कंसेप्ट आता है। समझो आपको एक लाख का आपने गुड्स बेच दिया, उसमें से सेवेंटी फाइव थाउजेंड की पेमेंट थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले तक आ गई, रिमेनिंग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की पेमेंट उन्होंने दो महीने बाद पेमेंट की, मतलब मई महीने में पेमेंट की। तो अभी प्रॉब्लम ये अराइज होगा कि थर्टी फर्स्ट मार्च को जब हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज करेंगे तब एक कंसेप्ट इमर्ज होके आता है that is called as valuation करना। तो ये मैं आपको अभी थ्योरेटिकली समझा रहा हूँ, इसको हम प्रैक्टिकल के बेसिस पे समझेंगे, एग्जाम्पल लेके समझाऊंगा ताकि काफ़ी इजी तरीके से क्लियर हो। लेकिन याद रखना वैल्यूएशन कब होता है, सबसे पहला क्वेश्चन ये अराइज होता है कि वैल्यूएशन क्यों करना है और ये वैल्यूएशन कब होता है। वैल्यूएशन क्यों करना है? बिकॉज थर्टी फर्स्ट मार्च को we are closing the books of accounts, and since we are closing the books of accounts we need to check that whether any outstanding payment is due after thirty first March. If your answer is yes then valuation comes, तो ही वैल्यूएशन होगा, ये आपको ध्यान रखना है। और वैल्यूएशन करते वक्त जो भी आपका डिफरेंस होगा that will be transfer to F E F account. Similar rule है, जहां इस चैप्टर में एक ही रूल याद रखना है आपको कि कोई भी डिफरेंस कहीं पे भी अराइज होता है तो उसे हम एफ ई एफ के अकाउंट में ही ट्रांसफर कर लेंगे। Further whatever balance is available in the F E F account, तो जो एफ ई एफ अकाउंट में जो बैलेंस होता है वो थर्टी फर्स्ट मार्च को फिर कौन से अकाउंट में ट्रांसफर होता है, that is transfer to profit and loss account. तो ध्यान रखना है आपको, this is also one kind of objective which is asked in multiple choice question, and that is the balance of FEF account is transferred to which account? The balance of FEF account is transferred to profit and loss account. तो ये profit and loss में ट्रांसफर होता है। तो अभी हम कुछ जनरल एंट्रीज देखते हैं, फिर मैं एक छोटा सा एग्जांपल ले लूंगा तो ये आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे। एक्सपोर्ट से रिलेटेड, इंपोर्ट का बेसिक अभी बाकी है, वो हम पहले एक्सपोर्ट के क्वेश्चंस कंफर्टेबल हो जाएंगे, then will be moving towards the import part.
सो फर्स्ट जर्नल एंट्री जो आपको याद रखना है, जर्नल एंट्री बाय हार्ट नहीं करना है, मैं आपको बताता हूँ इसको किस किस तरीके से याद रखना है। तो सबसे पहला जो एंट्री होगा that is regarding for exporting goods. We are exporting goods, हम गुड्स बेच रहे हैं, तो हमारे पास से गुड्स सामने वाले के पास गए, इसलिए आपका एंट्री है पार्टीज अकाउंट डेबिट। पार्टीज मतलब सामने वाले पार्टी का नाम लिखना है हमको, या फिर सामने वाले पार्टी को कोई नाम नहीं होगा तो sundry debtors account debit to export sales account. तो ये हमको कन्वर्ट करके, मतलब जो भी डॉलर होंगे या जो भी करेंसी होंगी उनको इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करके लिखना है। तो एक्सपोर्ट का कोई भी ट्रांजैक्शन हो, आपकी शुरुआत यही से होगी। एक्सपोर्ट का फर्स्ट एंट्री हमेशा यही होगा, and that is for exporting goods entry will be parties account debit या sundry debtors account debit to export sales account. Amount लेके सॉल्व करेंगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस तो हमें करने ही है। सेकेंड जो एंट्री होने वाला है that is for instalment received. तो इंस्टॉलमेंट आपको मिलेगा, इंस्टॉलमेंट मिलने का क्या एंट्री है? इंस्टॉलमेंट मिलने का एंट्री है बैंक अकाउंट डेबिट। मैंने अभी आपको बेसिक्स में बताया था कि एक्सपोर्ट के ट्रांजैक्शंस में हमेशा बैंक अकाउंट डेबिट होता है, तो bank account debit to parties account, ये आपका फिक्स एंट्री है। लेकिन एक नोट दिख रहा है यहाँ पे, नोट ये कहना चाहता है in the above entry FEF account is debited और क्रेडिटेड डिपेंडिंग अपॉन प्रॉफिट और लॉस। तो मैंने आपको अभी एग्जांपल दिया था कि रेट था 74 या 75 जो रेट था आपका, तो देखो 75 अगर रेट है या 74 बन गया, डिफरेंस जो था एक रुपए का वो हमने देखा कि कहाँ ट्रांसफर होगा, that is transfer to a separate account called as FEF, right. So FEF account यहाँ पे लिखा है डेबिटेड और एफईएफ अकाउंट अगर होगा credited depending upon profit loss. तो सिंपल रूल है इसका, अगर कभी आपको ट्रांजैक्शन में प्रॉफिट दिखता है, उसका मैं बेसिक रूल आपको दे दूंगा, काफ़ी इजी है, मैंने एक ट्रिक बनाई है ताकि प्रॉफिट लॉस में भी आप कंफ्यूजन में ना रहो। अगर प्रॉफिट होता है तो आपको याद रखना है, अगर प्रॉफिट होता है तो आपको ये याद रखना है कि एफईएफ अकाउंट क्रेडिट होगा। अगर लॉस होता है तो आपको याद रखना है एफईएफ अकाउंट हमेशा डेबिट होगा। ये बेसिक रूल है, ये बेसिक ट्रिक है जो आपको याद रखनी है, तो that will be important. तो that we are going to see in the practical examples to come, more examples. For valuation made, अगर वैल्यूएशन करेंगे, वैल्यूएशन में प्रॉफिट हुआ तो एंट्री होगा parties account debit to FEF। देखो प्रॉफिट में एफईएफ क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, अभी मैंने आपको बताया। और अगर लॉस होगा तो लॉस में आपका एंट्री होगा FEF account debit to parties account, ठीक है। फिर एक क्लोजिंग का एंट्री होता है, क्लोजिंग का एंट्री जब हम सॉल्व करेंगे तब सीखेंगे। एक अभी एग्जाम्पल लिया है तो एग्जाम्पल से थोड़ा समझाता हूँ आपको, that will be better for you to understand in a simple way. देखो एबी लिमिटेड ने एक्सपोर्ट किए गुड्स कितने डॉलर के, फिफ्टी थाउजेंड डॉलर के। तो यहाँ पे बे, बेस रेट सबसे पहले मैं लिख रहा हूँ, बेस मैंने आपको क्या बताया था, जिस दिन एक्सपोर्ट करेंगे उस दिन का बेस रेट फर्स्ट जनवरी 21 कितना है बेस रेट 75, बेस रेट यहाँ पे लिखा मैंने 75।
ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड का। और सिंपल एग्जांपल लिया है, and payment was received on fifteen February, तो थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले सब कुछ मिल गया, वैल्यूएशन का कंसेप्ट इसमें इन्वॉल्व नहीं है, वो हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे ताकि आपको कंफर्टेबल हो जाए। जर्नल एंट्री के साथ बताता हूँ, देखो कैसे होगा। बेस रेट क्या है आपका सेवेंटी फाइव रुपीज़ है, तो बेस रेट कितना है सेवेंटी फाइव रुपीज़ है। कितने डॉलर का पेमेंट है, फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का। किसको एक्सपोर्ट किया, एबी लिमिटेड ने एक्सपोर्ट किया वेस्ट जर्मनी को। तो हमारा एंट्री क्या बनेगा, हमारा एंट्री बनेगा West Germany account debit, West Germany account debit, parties account debit to export sales account. ठीक है, जर्नल एंट्रीज हम सीखने ही वाले हैं, लेकिन ये आपको एग्जाम्पल के लिए देखो कैसे करना है। फिफ्टी थाउजेंड डॉलर है, क्या है आपका बेस रेट, सेवेंटी फाइव है आपका बेस रेट। तो फिफ्टी थाउजेंड को अगर सेवेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे वैल्यू मिल जाएगी थर्टी सेवन लाख थाउजेंड। तो डेबिट साइड में भी thirty seven lakh fifty thousand, credit side में भी thirty seven lakh fifty thousand. This is the first entry. और ये आपकी कौन सी एंट्री है, फॉर एक्सपोर्टिंग गुड्स। मैंने आपको अभी एंट्री बताई थी एक्सपोर्टिंग गुड्स, क्या थी entry, parties account debit to export sales account. तो parties account debit to export sales, party का नाम क्या है, West Germany account debit to export sales. ठीक है, सेकेंड एंट्री में जाते हैं। सेकेंड एंट्री में जाने से पहले आपको क्या करना है, बेस रेट को कंपेयर कर लेना है। यहाँ पे मैंने बेस रेट लिखा सेवेंटी फाइव। ठीक है, पेमेंट जब मिला पंद्रह फरवरी को तब रेट कितना बना सेवेंटी। देखो रेट बढ़ गया हमारा सेवेंटी सिक्स। जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तब हमें पैसे मिलते हैं, तो जब हमने एक्सपोर्ट किया तब रेट था सेवेंटी फाइव और जब हमें पैसे मिलेंगे तब रेट कितना है सेवेंटी सिक्स। तो क्या हो रहा है, रेट बढ़ रहा है, बराबर है। रेट क्या हो रहा है, रेट बढ़ रहा है। अगर रेट आपका बढ़ेगा, यहाँ पे दिख रहा है रेट बढ़ रहा है, अगर रेट बढ़ेगा तो क्या होगा आपको, रेट बढ़ेगा तो आपको होगा प्रॉफिट। अगर प्रॉफिट होगा तो आपको क्या बताया था मैंने, प्रॉफिट होगा तो एफ ई एफ अकाउंट क्या होता है, प्रॉफिट होगा तो एफ ई एफ अकाउंट क्रेडिट होगा। ध्यान से तो देखो एंट्री कैसे कर रहा हूँ, पहले एंट्री कर लेंगे। एंट्री है हमारा बैंक अकाउंट डेबिट। क्यों बैंक अकाउंट डेबिट, पैसे मिलने वाले हैं ना, और बताया था मैंने कि एक्सपोर्ट में हमेशा बैंक अकाउंट डेबिट होता है। Bank account debit to West Germany account और to export sales account, export sales account, bank account debit to West Germany account to export sales account. ठीक है, अभी देखो मल्टीप्लिकेशन कैसे करना है, काफी सिंपल है।
सबसे पहले हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे हमारे इंस्टॉलमेंट रिसीव्ड का। देखो फिफ्टी थाउजेंड का इंस्टॉलमेंट कौन से रेट से मिल रहा है, फिफ्टी थाउजेंड का इंस्टॉलमेंट हमें मिल रहा है सेवेंटी सिक्स के रेट से। तो क्या करना है, फिफ्टी थाउजेंड को मल्टीप्लाई करना है सेवेंटी सिक्स के साथ, फिफ्टी थाउजेंड को सेवेंटी सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे लिख लेते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। फिफ्टी थाउजेंड इंटू सेवेंटी सिक्स, तो आपका रेट कितना होगा सेवेंटी सिक्स, तो कितना वैल्यू आएगा, दैट बिकम्स थर्टी एट लाख, थर्टी एट लाख। ठीक है, वेस्ट जर्मनी में जो ऊपर लिखा है वही कॉपी करना है, दैट इज थर्टी सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। और थर्टी सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड में से थर्टी एट लैक्स का डिफरेंस अगर देखें तो डिफरेंस कितना है, डिफरेंस है आपका थर्टी थाउजेंड। ठीक है, एक्सपोर्ट सेल्स लिखा यहाँ पे, यहाँ पे एक्सपोर्ट सेल्स नहीं, जस्ट वन सेकेंड, इधर एफ ई एफ लिखा, यहाँ पे क्या, यहाँ पे आपको लिखा टू एफ ई एफ अकाउंट के लिए एफ ई एफ में ही प्रॉफिट ट्रांसफर होता है, तो मैंने गलती से ऊपर का ही वैल्यू लिख दिया, that is F E F account, that is foreign exchange fluctuation account. Entry क्या होगा, bank account debit to West Germany account to F E F account. छोटा सा एग्जांपल था, आई होप कि आपको एग्जांपल क्लियर हुआ रहेगा। अगर कोई भी क्वेरी आपको आती है मुझे चैट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, ताकि आपको इसके बेसिक्स जो प्रॉब्लम्स है वो आपको आगे धीरे धीरे समझ में आ जाए। मैं आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, लिक्विडेशन ऑफ कंपनीज एक्चुअली होता क्या है, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर बात करें तो मीनिंग ऑफ लिक्विडेशन देखते हैं। देखो लिक्विडेशन एक लीगल प्रोसीजर है, बहुत बड़ा प्रोसीजर है, जिसमें हम कंपनी को, कंपनी का जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसको अभी हम ख़त्म करेंगे। मतलब हम अभी क्या करेंगे, सारे के सारे जो हमारे असेट्स है उसको सेल ऑफ कर लेंगे, और सेल ऑफ करने के बाद whatever liabilities which we are having which will be paid off. Basically इसके साथ दो वर्ड्स आपको ध्यान रखना है। एक आपका वर्ड होता है winding up and the second is called as dissolution. तो डिसोल्यूशन मतलब वो तो एक एंड स्टेज हो जाएगा, dissolution is the end stage जहाँ पे हम बिजनेस को बंद करने वाले हैं, क्लोज करने वाले हैं। सो वाइंडिंग अप आपको एक वर्ड याद रखना है, बिकॉज वाइंडिंग अप और लिक्विडेशन कॉमनली बार बार यूज किए हुए जाने वाले कंसेप्ट है। तो ये लिक्विडेशन कैसे होता है, बिकॉज हमने पहले भी आपने आपके प्रीवियस स्टैंडर्ड्स में पढ़ा है कि कंपनी फॉर्म करने के लिए there are certain procedures. Company is an artificial juridical person created by law, ऐसे आपने पढ़ा था। मतलब कंपनी फॉर्म करने के लिए हमें सर्टन प्रोसीजर्स फॉलो करने पड़ते हैं, वी हैव सर्टन स्टेप्स।
जैसे कि प्रमोशन स्टेज है, इनकॉर्पोरेशन स्टेज है, कैपिटल सब्सक्रिप्शन स्टेज है, and we have the trading certificate stage. इसीलिए जब हम कंपनी को क्लोज करेंगे तो क्लोज करने के लिए भी हमको क्या करना पड़ेगा, सर्टन प्रोसीजर्स को फॉलो करना पड़ेगा। तो there should be certain procedures followed, the certain procedures, uh, which are basically followed, uh, वो सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। वही हमारा, uh, चैप्टर है that is called as liquidation of companies. अगर आप बिजनेस को बंद करना चाहते हैं या फिर आपकी कंपनी को आपको क्लोज करना है तो क्या-क्या प्रोसीजर्स होंगे, किस तरीके से उसको हम क्लोज कर पाएंगे, किस तरीके से हम उसको वाइंड अप कर पाएंगे, क्लोजर कर पाएंगे, वो सारी चीज़ें हमको इस चैप्टर में डिस्कस करनी है। तो लिक्विडेशन एक बड़ा स्टेप हो जाएगा। लीगल प्रोसीजर इसमें काफ़ी सारे फॉलो करने पड़ते हैं। There are certain, uh, conditions, there are certain rules of the Indian Companies Act 2013. We are also going to have discussion on the IBC, uh, related to the part of 2016. तो बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस करना है। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के बारे में भी बताऊंगा और कौन से ऐसे पॉइंट्स है जिसमें कि लिक्विडेशन फॉलो होता है, वाइंडिंग अप का प्रोसीजर फॉलो होता है और एक, अ, पर्सन को अपॉइंट किया जाएगा जो पर्सन ये सारे एक्टिविटीज़ को करेगा, उसको हम लिक्विडेटर के बेसिस पे जानेंगे। सारी चीज़ें एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप देखेंगे। तो ऐसे कौन से पॉइंट्स है जिसके बेसिस पे वाइंडिंग अप हो सकता है। तो there are different different modes of winding up. तो सबसे पहले दो पॉइंट्स है, एक है आपका कंपलसरी वाइंडिंग अप, मतलब आपको कोर्ट का परमिशन, कोर्ट के बेसिस पे आपको आपकी बिजनेस को बंद करना है, वाइंड अप करना है। यहाँ पे अब अगर मैं कोर्ट की बात करूँ, ट्रिब्यूनल की बात करूँ, तो यहाँ पे हमेशा एनसीएलटी का नाम लिया जाएगा। एनसीएलटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। NCLT is national company law tribunal, तो ये आपको ध्यान रखना है फॉर द कंपनीज। तो if the company is not working properly, if the company is sick, if the company is not acting properly, if the company is, uh, incurring heavy losses, then, then can be different modes for winding up. The first part is compulsory winding up and the second part is voluntary winding up. तो फ-, पहले हम कंपलसरी वाइंडिंग अप के बारे में देखेंगे। कंपलसरी वाइंडिंग अप की अगर बात करें तो दो चीज़ों में कंपलसरी वाइंडिंग अप का कंसेप्ट कवर होता है। One is called inability to pay debts, मतलब कंपनी अपने जो डेट्स है वो पे करने के लिए एबल नहीं है, वो अभी जो उनके लाइबिलिटीज़ है, जो उनके डेट्स है वो पे नहीं कर सकता। सिंस वो कंपनी वो पे, पेमेंट नहीं कर पाएगा, तो इसीलिए फिर कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट कंपलसरी वाइंडिंग अप का ऑर्डर दे देगा। That will be the first point called as inability to pay debts. The second point is grounds other than inability to pay debts. तो grounds other than inability to pay debts में बहुत सारी चीज़ें कवर होती है, हम डिस्कस करेंगे, जिसमें वाइंडिंग अप ऑफ ट्रिब्यूनल का कंसेप्ट आता है। तो अगर हम दो चीज़ें देखेंगे, इनेबिलिटी टू पे डेट्स जो है उसके लिए सारे प्रोविजंस कवर होंगे। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, तो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड इसके लिए यूज होगा 2016 के बेसिस पे। और जो grounds other than inability to pay debts है उसके लिए अभी भी कंपनीज एक्ट 2013 के ही प्रोविजंस एप्लीकेबल होंगे। So if you see there are different modes, so basically there are two modes, major modes में अगर देखा जाए तो दो मोड्स है। एक तो हमको क्या करेगा कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल जो है, एनसीएलटी जो है, वो कंपलसरी वाइंडिंग अप करने बोलेगा। कंपलसरी वाइंडिंग अप कब होगा? जब आपकी कंपनी इनेबिल-, इनेबिलिटी टू पे डेट्स में कवर होगी, मतलब you are not able to pay debts to the liability holders, we are not able to pay to the, uh, suppliers, मतलब हम हमारे जो प-, शेयर होल्डर्स है, हमारे जो सप्लायर्स है, उन्हें हम प्रॉपरली पे नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे केस में आईबीसी कवर होगा, insolvency and bankruptcy code. And अगर grounds other than inability to pay debts, मतलब आप पेमेंट तो कर सकते हैं लेकिन कुछ ऐसे पाँच कंडीशंस है जो पाँच कंडीशंस के बेसिस पे आप अगर पेमेंट नहीं कर पाएँगे तो वो हम पॉइंट्स आगे डिस्कस करेंगे कि grounds other than inability to pay debts, you are able to pay but there are certain points where the tribunal thinks that अभी इनको तो कंपलसरी वाइंडिंग अप करना ही पड़ेगा बिकॉज आप ये पाँच पॉइंट्स के अंदर आ रहे हो। पाँच पॉइंट्स कौन से हैं हम आगे डिस्कस करेंगे। The next is the voluntary winding up. Voluntary winding up में दो कंडीशंस, दो पॉइंट है। अगर थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 तक आपका वॉलेंट्री वाइंडिंग अप है, खुद ही ने आपने सोचा कि अभी बिजनेस को बंद करता हूँ, तो उसमें कंपनीज एक्ट 2013 एप्लीकेबल हो जाएगा। एंड फर्स्ट अप्रैल 2017 या उसके बाद का अगर आपका वॉलेंट्री वाइंडिंग अप है तो, uh, that is insolvency and bankruptcy code applicable हो जाएगा। तो this is the complete chart which is been given to you. तो ये कंप्लीट चार्ट से हम ये समझ सकते हैं कि there are two points, one is compulsory winding up and the another is called as voluntary winding up. Compulsory winding up की अगर बात करें तो दो बेसिस पे, दो पॉइंट्स पे compulsory winding up court order देगा। The first point is inability to pay debts and the second point is grounds other than inability to pay debts. If it is inability to pay debts, then IBC will be applicable, Insolvency and Bankruptcy Code 2016. And if grounds other than inability to pay debts, तो Companies Act 2013 will be applicable. Voluntary winding up की अगर बात करें तो वॉलेंट्री वाइंडिंग अप में थर्टी फर्स्ट मार्च तक रहा तो, अ, कंपनीज एक्ट 2013 एप्लीकेबल होगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 तक, और फर्स्ट अप्रैल 2017 से अगर हम बात करें तो यहाँ पे insolvency and bankruptcy code applicable हो जाएगा। अब हम ये देखेंगे कि grounds other than inability to pay debts में क्या आता है, वाइंडिंग अप बाय ट्रिब्यूनल। तो कब ट्रिब्यूनल ऑर्डर देता है, कब कोर्ट ऑर्डर देता है कि आपको अपना बिजनेस जो है, कंपनी जो है वो क्लोज करना है, वाइंड अप करना है। तो बेसिकली अगर हम वाइंडिंग अप बाय ट्रिब्यूनल की बात करें तो this is covered under section 27 subsection 1।
तो winding up by tribunal total 5 points के बेसिस पे होगा। मतलब अगर, अ, ट्रिब्यूनल की बात करें तो वो किस बेसिस पे वाइंडिंग अप होगा, तो सबसे पहले है कंपनी रिजोल्यूशन। तो कंपनी क्या करेगा, एक स्पेशल रिजोल्यूशन पास करेगा और उसके बेसिस पे क-, जो कंपनी है वो क्लोज हो जाएगी, that will be as per the tribunal. तो कंपनी, अ, रिजोल्यूशन से भी वाइंड अप हो सकता है। नंबर सेकेंड, मतलब कंपनी रिजोल्यूशन के बेसिस पे कोर्ट ऑर्डर करने वाला है, because this is winding up by the tribunal. तो tribunal will order the company की कंपनी एक स्पेशल रिजोल्यूशन पास कर ले और एक स्पेशल रिजोल्यूशन पास करने के बाद वो बंद करे, बिकॉज कंपलसरी ट्रिब्यूनल ने कहा है। हमारा सेकेंड पॉइंट है national interest against national interest. अगर आपकी कंपनी ने अगर कुछ क-, नेशनल इंटरेस्ट में काम किया है, जैसे कि सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी, सेक्युलरिज्म, जो हमारे पॉइंट्स है, जो अगर हम बात करें तो ये सारे इंडियन पॉलिटी के पॉइंट्स हैं। तो हम अगर बात करें कि नेशनल इंटरेस्ट में अगर हमारे कंपनी ने कुछ काम किया है, अ, इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट में अगर कुछ काम किया है, तो भी कोर्ट ऑर्डर करेगा, ट्रिब्यूनल विल ऑर्डर की आपकी कंपनी को आपको बंद करना है। फिर थर्ड पॉइंट है फ्रॉड। अगर कुछ हमने फ्रॉड किया है तो, अ, फ्रॉड के बेसिस पे अगर हमने किसी के साथ चीटिंग की है, किसी इन्वेस्टर्स के पैसे खा लिए हैं, किसी इन्वेस्टर्स के साथ चीटिंग की है, तो ऐसे केस में भी गवर्नमेंट के बेसिस पे एक नोटिफिकेशन निकलेगा और वो नोटिफिकेशन ट्रिब्यूनल निकालेगा, that is NCLT, national company law tribunal, और हमें अपनी कंपनी बंद करनी पड़ेगी। फिर नंबर फोर्थ है default in, uh, filing the annual return. अगर आपने अपने कंपनी का रिटर्न ही फाइल नहीं किया है लास्ट 5 कॉन्जिक्यूटिव ईयर्स के लिए, तो भी आपको, अ, बिजनेस जो है वो, कंपनी जो है वो वाइंड अप करनी पड़ेगी as per the tribunal. And point number fifth जो लॉ ने अपने पास सुरक्षित तरीके से रखा हुआ है कि ना आप first second third fourth point में आते हो, मतलब ये चारों पॉइंट में आप कवर अप नहीं होते हो, फिर भी आ, ट्रिब्यूनल को ऐसा लगता है कि नहीं ये तो कंपनी बंद होनी ही चाहिए, बिकॉज ये कंपनी का बंद होना ही सबके लिए सही है, तो ऐसे केस में भी tribunal can order for winding up of the business. तो these are the 5 points where the tribunal gives an order to the company for winding up, and this has been covered as per the section 27 subsection 1. The first point is we can close the business, we can wind up the business by passing a com-, uh, c-, company resolution, that a special resolution will be passed. And if the company is, uh, working against the national interest of the country, then also the tribunal will order for closure of the business. Uh, if the company is doing any kind of fraud, any kind of, um, um, mis activities या malpractices related to the com-, uh, to, to the with the investors or the shareholders, या ये सारे पॉइंट्स में अगर फ्रॉड में इन्वॉल्व होगा तो भी winding up of the tribunal आ सकता है, मतलब हम ट्रिब्यूनल ऑर्डर देगा। अगर कंपनी ने रिटर्न्स फाइल नहीं किए लास्ट 5 साल के लिए, 5 कॉन्जिक्यूटिव ईयर से रिटर्न फाइल प्रॉपरली नहीं कर रहा है, तो भी क्लोज हो सकता है।
और इन सारे पॉइंट्स में भी अगर ऐसे लगता है ट्रिब्यूनल को कि ये सारे पॉइंट्स में तो कंपनी नहीं आता, फिर भी इनको क्लोज होना ही चाहिए, तो ऐसे केस में भी क्लोज करना पड़ेगा। तो ये हमारा ट्रिब्यूनल का कंसेप्ट है जो आपको ध्यान रखना है। तो ट्रिब्यूनल के कंसेप्ट में ये सारे पॉइंट्स कवर अप हो जाएंगे। अभी हम पिटीशन के बारे में पढ़ेंगे, तो आगे बढ़ते हैं। Who can file petition? Petition मतलब कौन कंपनी क्लोज करने के लिए पिटीशन फाइल कर सकता है। तो टोटल पांच लोग हैं। ये अगर हम देखें तो पिटीशंस का जो सेक्शन है वो सेक्शन 272 कवर होगा इसमें, तो 272 सेक्शन कवर होगा। कंपनी खुद फाइल कर सकता है पिटीशन क्लोज करने के लिए, कोई कॉन्ट्रीब्यूटर ही फाइल कर सकता है। कॉन्ट्रीब्यूटर में उनके शेयर होल्डर्स कवर होंगे, equity share holders, preference share holders, creditors, ये सारे कॉन्ट्रीब्यूटर इसमें कवर होंगे। रजिस्ट्रार फाइल कर सकता है पिटीशन, या फिर any other person appointed by central government, या फिर central government and state government खुद। तो ये पांच लोग जो है, ये पांच लोग पिटीशन फाइल कर सकते हैं कि, अ, कंपनी का बिजनेस जो है वो वाइंड अप करना पड़ेगा। तो ये पॉइंट्स है। अभी हम थोड़ा सा इसको देखते हैं। अभी हमने क्या सीखा कि पांच लोग जो है, five people, five people, five people क्या करेंगे, पिटीशन फाइल करेंगे। Five people can file the petition as per section 272. Five people can file the petition. Who are the five people? We have just now learned that कि जो कंट्रीब्यूटर ये वो कर सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकता है, स्टेट गवर्नमेंट कर सकता है, रजिस्ट्रार कर सकता है, जो कंपनी है वो खुद भी कर सकती है, या any other person appointed by the central और स्टेट गवर्नमेंट, वो लोग पिटीशन फाइल कर सकते हैं। पिटीशन किसके पास फाइल करेंगे? पिटीशन फाइल करेंगे एनसीएलटी के पास। एनसीएलटी कौन है? NCLT is national company law tribunal. अब एनसीएलटी क्या करता है? एनसीएलटी कंपनी का सब कुछ डिटेल्स मांग लेगा, मतलब कंपनी की हिस्ट्री मांग लेगा, कंपनी के कितने असेट्स है, कंपनी के कितने लाइबिलिटीज है, सारी जो डिटेल्स है वो कंपनी के बेसिस पे मिलेगी और वो होगी स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में। तो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स जो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे, जो कंपनी के, अ, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे, वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स प्रोवाइड करेंगे। Statement of affairs NCLT will demand. What is the statement of affairs? Statement of affairs में मतलब कंपनी के पूरे अफेयर्स के बारे में, पूरा असेट्स के बारे में बताया जाएगा। फिर ये जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स है, फिर क्या होगा, एनसीएलटी एक पर्सन को अपॉइंट करेगा। एक पर्सन है समझो, एक पर्सन को अपॉइंट करेगा। This is the one person, is the third party and he will be called as the liquidator. वो है एक लिक्विडेटर।
लिक्विडेटर क्या करेगा? लिक्विडेटर सारे के सारे जो असेट्स है वो सेल करने वाला है, सारे के सारे असेट्स को क्या करेगा वो सेल करेगा, और सेल करके असेट्स को सेल करके क्या करेगा, पे करेगा लाइबिलिटीज को। तो he will be settling the liabilities and he will be selling off the assets, और we can also use a word over here called as realisation of assets. तो लिक्विडेटर का काम क्या है? लिक्विडेटर का काम है असेट्स को रियलाइज करना और जितने पैसे आएंगे उससे लाइबिलिटीज का पेमेंट करना। बट ये जो लिक्विडेटर एनसीएलटी ने या ये जो लिक्विडेटर ट्रिब्यूनल ने अपॉइंट किया है, क्या वो लिक्विडेटर फ्री में काम करेगा? तो फ्री में तो कोई भी काम नहीं करता है। ये जो लिक्विडेटर काम करने वाला है ये सारा सेटलमेंट का, उसके लिए वो एक अकाउंट प्रिपेयर करेगा। He will be preparing an account and this account is called as liquidators account, जो हमको हमारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन में बनाना है। वो क्या बनाएगा? एक लिक्विडेटर्स अकाउंट बनाएगा और वो लिक्विडेटर्स अकाउंट में वो सारी चीज़ें लिखेगा कि कितने पैसे आए और कितने पैसे उसने लाइबिलिटीज़ में पेमेंट कर दिए। बट ये सारी चीज़ों को करते वक्त he will be charging what? He will be charging some commission. तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे लिक्विडेटर्स कमीशन। तो लिक्विडेटर्स को कमीशन देना पड़ेगा हमें, लिक्विडेटर्स कमीशन, और उसे रेम्यूनरेशन भी हमें देना पड़ेगा। तो यही चीज़ हमें सीखनी है एंड I hope कि this concept is clear to all of you. ये कंसेप्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस चैप्टर में हमको बाकी कुछ नहीं सीखना है, सिर्फ फॉर्मेट सीखना है लिक्विडेटर्स अकाउंट का। We have to prepare the statement of liquidators account और उसमें हम ये सीखेंगे कि कितने पैसे आए और कितने हमने सेटलमेंट कर दी। तो जितनी सेटलमेंट कर दी वो हम सारे एक्सपेंसेस हमारे होंगे। तो उस बेस पे will be preparing the final statement of account. And since the liquidator will be charging commission, तो कमीशन का थोड़ा सा काउंटिंग आता है, उस बेस पे हम कमीशन वगैरह कैलकुलेशन सीख लेंगे। तो यही थोड़ा सा कंसेप्चुअल पार्ट मैंने आपको बताया है। आगे बढ़ते हैं एक लास्ट पॉइंट में। प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कभी-कभी आपको एमसीक्यूज में पूछा जाता है, कभी आपको इसमें से थियोरी भी पूछी जाती है। तो प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स जो है that is been important part and this is been covered under section 327। तो ये सेक्शन 327 में कवर होता है। तो प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स में क्या-क्या पॉइंट आते हैं? Government taxes, salaries and wages, holiday remuneration, contribution under employee state insurance और कॉम्पनसेशन। इतने सारे पॉइंट्स हमारे प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स में कवर होंगे। सो, इसमें ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाते बिकॉज हमको इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस सॉल्व करने ही है। तो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे फिर। तो that's what that the concept.
Final statement. तो इस रिलेटेड।
इस लेक्चर में हम देखेंगे कि लिक्विडेटर्स का जो फाइनल स्टेटमेंट अकाउंट प्रिपेयर किया जाता है उसमें अगर शेयर्स आपको पार्टली पेड अप दिए जाएंगे तो किस तरीके से उसको सॉल्व करना है। तो पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझ लेते हैं। The balance sheet of Z Limited as on 31st December 2019 was as follows.
तो लाइबिलिटी साइड है हमारे पास और असेट साइड है। लाइबिलिटी साइड में if you see we have 1006% preference shares of 100 each, amount है 1 लैक्स। इक्विटी शेयर्स है, दो टाइप के इक्विटी शेयर्स है, एक है 2000 इक्विटी शेयर्स ऑफ 100 ईच, ये आपका fully paid up equity shares, और एक है 3000 इक्विटी शेयर्स ऑफ 100 ईच, ये आपका partly paid up equity shares, because यहाँ पे हमें दिया है 50 पेड अप, मतलब 50 रिमेनिंग पेड अप नहीं है, तो this is called as partly paid up preference, तो partly paid up equity shares. तो ये हमारा जो सेकंड है this is partly paid up. क्या करना है ध्यान से समझेंगे, काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। Next is the secured loan, 6% debentures, floating charge on all assets ऐसा बोला है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, other that is mortgage on land and building. तो अदर जो है वो मॉर्गेज, मॉर्गेज किया है लैंड एंड बिल्डिंग पे, मतलब जब लैंड एंड बिल्डिंग को लिक्विडेटर सेल करेगा तो पहले ये एक, एक लाख रुपए का पेमेंट जो है उसको पहले माइनस करेगा। Next is the, uh, sundry creditors, that is 1 lakh. Asset side में बहुत सारे असेट्स हमारे पास है, we have the fixed assets, we have current assets and we also have the profit and loss account which is the fictitious asset, जो हमारे कुछ भी काम का नहीं है। एडजस्टमेंट देखते हैं। The company went into liquidation on 1 January 2020। तो 1 जनवरी 2020 को कंपनी लिक्विडेशन में गया है, तो हमें 1 जनवरी 2020 से जो स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा वो कहाँ तक बनाना पड़ेगा, देखो लास्ट में दिया है all payments were made on thirtieth June 2020। तो हमें 1 जनवरी से लेके थर्टीएथ जून 2020 तक आपको लिक्विडेटर का फाइनल स्टेटमेंट प्रिपेयर करना पड़ेगा। Next is the preference dividend was in arrears for 3 years. तो प्रेफरेंस डिविडेंड 3 साल के लिए एरियर्स के लिए है। Arrears are payable on liquidation, no issue. The assets were realise as follows. तो असेट्स का रिवैल्यूड फिगर हमें दिया है, land and building two lakh forty, plant and machinery one lakh eighty, stock is 70,000, debtors is 60,000। फिर एक्सपेंसेस ऑन लिक्विडेशन भी हमारे पास अवेलेबल 2,000 और ये कैलकुलेटिव एडजस्टमेंट आ चुका है यहाँ पे। The liquidators is entitled to commission at the rate 2% on all assets realized and 3% on amount distributed to the unsecured creditors. तो क्रेडिटर्स हमारे पास सीधा दिया हुआ है 1 लाख, 1 लाख का कैलकुलेशन हम करेंगे, 1 लाख के ऊपर कितना परसेंट, 3%। तो 1 लाख के ऊपर अगर हम 3% कैलकुलेट करेंगे तो हमें यहाँ पे आ जाएगा 3000, जो मैं आगे आपको कैलकुलेट करके प्रॉपरली बताऊंगा। Next is all payments were made on thirty June 2020, issue prepare liquidators statement of account. तो किस तरीके से इसको प्रिपेयर करना है ध्यान से समझते हैं, एक एक चीज है, काफी कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, तो एक इंपॉर्टेंट लेवल।
तो हमारा format liquidators final statement of accounts. अगर हम ड्यूरेशन देखें तो हमारा ड्यूरेशन होगा फर्स्ट जनवरी 2020 से लेके थर्टीएथ जून 2020, ये आपका ड्यूरेशन होने वाला है, वाला है। The points are receipts rupees, payments rupees. तो सबसे पहले हम डेबिट साइड से शुरू करते हैं। हम क्या लिखते थे पहले, मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले we will be writing to assets realise. काफ़ी important calculation, to assets realise underline करते हैं और सारे असेट्स एक एक करके लिखते हैं। सबसे पहले हमेशा कैश और बैंक लिखना है। कैश बैंक जो भी होगा वो आपको आउटर कॉलम में लिख देना है। अगर हम क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो कैश और बैंक बैलेंस क्वेश्चन में ऑलरेडी अवेलेबल है एंड that is thirty thousand, तो मैं थर्टी थाउजेंड सीधा आउटर कॉलम में लिख रहा हूँ। फिर हमारे जितने भी असेट्स जो रीवैल्यूड फिगर्स थे वो सारे के सारे लिखने हैं। एक बार ध्यान से एडजस्टमेंट को देख लेते हैं, क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखो यहाँ पे लैंड एंड बिल्डिंग है, प्लांट एंड मशीनरी है, स्टॉक है और डेटर्स है। लेकिन जो लैंड एंड बिल्डिंग है वो किसके ऊपर सिक्योर्ड है, यहाँ पे दिया है देखो एडजस्टमेंट अदर में mortgage on land and building एक लाख रुपया। तो ये हम बाद में लिखेंगे, जो हम लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था जो एडजस्टमेंट्स होते हैं उसके ऊपर वो पॉइंट्स बाद में लिखेंगे। तो अभी हम क्या क्या लिखेंगे, अभी हम पॉइंट लिखेंगे plant and machinery, stock and debtors. तो चलो फिर एक एक करके पॉइंट लिख लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आ जाएगा आपका plant and machinery. Plant and machinery कितना है, one lakh eighty thousand. Plant and machinery के बाद हमारा पॉइंट आएगा डेटर्स। डेटर्स कितना है, का वैल्यू दिया है आपको एडजस्टमेंट में थाउजेंड। डेटर्स के बाद we have the point of stock, तो अभी डेटर्स के बाद लिख स्टॉक। स्टॉक की वैल्यू है हमारी क्वेश्चन में दी हुई दैट इज सेवेंटी थाउजेंड, तो स्टॉक का वैल्यू भी मैंने लिख दिया सेवेंटी। फर्दर यू सी एक पॉइंट मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है, लैंड एंड बिल्डिंग के बारे में इंफॉर्मेशन था। लैंड एंड बिल्डिंग two lakh forty thousand में बेच दिया है हमने, लेकिन लैंड एंड बिल्डिंग के ऊपर एक मॉर्गेज करके रखा है। तो first step is writing the assets which are realise, cash bank direct लिखना है, बाकी के असेट्स डायरेक्टली लिखने हैं, जो आपके रिवैल्यूड फिगर्स है उसको प्रेजेंट करना है। देन नेक्स्ट पॉइंट हमें लिखना है to surplus from securities, surplus from securities underline करना है, इसी में वो पॉइंट हमारा आएगा।
That is the land and building. तो लैंड एंड बिल्डिंग आपने कितने में सेल किया? लैंड एंड बिल्डिंग आपने सेल किया था लिक्विडेटर ने 2,40,000 में। के ऊपर लैंड एंड बिल्डिंग के ऊपर एक मॉर्गेज करके रखा है, मतलब लोन लिया है, गिरवी रखा था 1 लाख का, तो हमने 2,40,000 में से क्या करना है, 1 लाख माइनस कर देना है, तो we will be getting an answer of 1,40,000 in the outer column. This is very simple calculation. I hope this much is clear to all of you. तो step number 1 is writing all the assets on the debit side. पहले कैश बैंक लिखेंगे, फिर बाकी के रिवैल्यूड फिगर्स लिखेंगे, एंड रिवैल्यूड फिगर्स लिखने के बाद लैंड एंड बिल्डिंग के ऊपर मॉर्गेज नहीं होता तो वो भी हम ऊपर ही लिख देते थे, लेकिन फिलहाल मॉर्गेज है इसीलिए हमने उसको यहाँ पे लिख दिया है एंड उसके साथ मॉर्गेज की वैल्यू माइनस कर दी है। That was the first part. तो डेबिट साइड, डेबिट साइड ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, क्रेडिट साइड में ही थोड़ा सा कैलकुलेट। इज बाय लिक्विडेटर्स अकाउंट, ठीक है, लिक्विडेटर्स के दो पॉइंट आते हैं यूजुअली, बाय लिक्विडेटर्स अकाउंट, उसको अंडरलाइन कर रहा हूँ, फिर एडजस्टमेंट में जाएंगे, फिर कैलकुलेशन सीख लेंगे। तो adjustment for liquidator says that the liquidators is entitled to a commission at the rate 2% on all assets realise. जो भी असेट रियलाइज हुए हैं उसके ऊपर 2% लेना है और 3% on the amount of creditors. तो क्रेडिटर्स के अमाउंट देखो 1 लाख है और अभी 2% किस पे लेना है बताता हूँ ध्यान से। तो उन्होंने बोला लिक्विडेटर्स का कमीशन चार्ज करो, लिक्विडेटर को कमीशन मिलेगा, तो यहाँ पे हम लिखते हैं liquidators, liquidators commission, liquidators commission, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है कैलकुलेशन ध्यान से। तो हाउ टू कैलकुलेट दैट, देखो जितने भी असेट्स रियलाइज हुए हैं उस पर हमको कैलकुलेट करना है। तो हमारा असेट्स जो रियलाइज हुआ था उसके लिए हमें क्या करना है, एडजस्टमेंट चेक करना है। तो एडजस्टमेंट एक बार चेक कर लेते हैं। देखो ये एडजस्टमेंट अवेलेबल है, land and building two lakh forty, plant and machinery one lakh eighty, seventy और सिक्सटी। तो what we have to do, we have to add all this. इन सभी को आपको ऐड करना है। क्या करना है, इन सभी को ऐड करना है। इन सभी को अगर ऐड करोगे तो आपको टोटल वैल्यू रियलाइज की कैलकुलेशन मिल जाएगी। इन सभी का टोटल हमें मिलेगा 5,50,000, ठीक है। 5,50,000 के ऊपर कितना परसेंट कमीशन बोल रहा है, it's 2% commission given in the adjustment. तो अभी हम इसको सॉल्व करेंगे। 5,40,000 पे, 5,50,000 पे ट्वेल्व परसेंट, सॉरी टू परसेंट, तो डैट विल बी 11,000 का लिक्विडेटर का कमीशन आ जाएगा। तो इसको अभी यहाँ पे प्रेजेंट कर लेंगे ध्यान से, काफ़ी इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन था। तो I am writing in the bracket over here 5,50,000 is the total assets realise, five lakh forty fifty thousand at the rate 2%, तो कमीशन की अमाउंट आ जाएगी 11,000 जो मैंने यहाँ पे लिख दिया।
देन फर्दर लिक्विडेटर का कमीशन हो चुका है, उसके बाद जो एक्सपेंसेस थे उसके वो भी लिख देंगे। तो लिक्विडेटर्स एक्सपेंस यहाँ पे लिखता हूँ लिक्विडेटर्स एक्सपेंसेस। बोला था three percent on the creditors, तो क्रेडिटर्स की वैल्यू थी वन लाख, वन लाख के ऊपर अगर थ्री परसेंट कैलकुलेट करोगे तो वैल्यू आ जाएगी थ्री थाउजेंड। तो ये हो चुका है हमारा calculation complete. So next part will be the debenture holders. तो बाय डिबेंचर होल्डर्स आ जाएगा, बाय डिबेंचर होल्डर्स, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा कैलकुलेशन। डिबेंचर होल्डर्स को अंडरलाइन कर लेते हैं, डिबेंचर होल्डर्स में अंडरलाइन करके देखेंगे क्या क्या पॉइंट है। तो डिबेंचर होल्डर्स के लिए देखो आप six percent debenture holders, amount है वन लाख, लेकिन उसके ऊपर इंटरेस्ट भी हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा और पेमेंट देखते हैं कभी हुआ है। All payments were made on thirtieth June twenty twenty, ठीक है। हमारा डिबेंचर्स कितना है एक लाख, और जनवरी से जून अगर काउंट करें तो कितने मंथ्स का इंटरेस्ट होगा, सिक्स मंथ्स का इंटरेस्ट होगा। एक एक करके लिखेंगे ध्यान से। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम डिबेंचर्स की वैल्यू लिख देते हैं, सिक्स परसेंट डिबेंचर्स वैल्यू आ जाएगी वन लैक्स, तो I am writing over here as one lakhs. फिर उसका इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग, ठीक है, कैसे कैलकुलेट होगा देखो, one lakh multiplied by six percent multiplied by six by twelve, छः महीने का इंटरेस्ट, तो वो आ जाएगा three thousand. Debenture holders is also complete. Debenture holders होने के बाद हमको अगला पॉइंट लिखना है हमारा क्रेडिटर्स। यहाँ पे लिखेंगे बाय क्रेडिटर्स, तो क्रेडिटर्स की वैल्यू दी है क्वेश्चन में वन लाख, वो भी लिख दिया। उसके बाद हमारा आ जाएगा by preference share holders, by preference. इसमें हमारा दो पॉइंट है तो यहाँ पे लिखता हूँ, थोड़ा जगह कम पड़ जाएगा वरना। प्रेफरेंस, प्रेफरेंशियल कैपिटल हमें सबसे पहले लिखना है, तो प्रेफरेंशियल कैपिटल है हमारा क्वेश्चन में वन लाख। और एक पॉइंट होएगा आपका प्रेफरेंस डिविडेंड, ध्यान से उसके ऊपर एरियर्स था, प्रेफरेंस डिविडेंड हमारा एरियर्स था, देख लेते हैं एक बार कितना एरियर्स था। तो देखो यहाँ पे एडजस्टमेंट है, the preference dividend was in arrears for how many years, three years. तो प्रेफरेंस डिविडेंड कितने साल के लिए एरियर्स है, तीन साल के लिए एरियर्स। तो अगर हम प्रेफरेंस शेयर की अमाउंट देखें तो कितनी है, वन लाख है हमारी अमाउंट, वन लाख इंटू कितना परसेंट, सिक्स परसेंट, कितना आ जाएगा सिक्स थाउजेंड। कितने साल के लिए एरियर्स है, थ्री ईयर्स के लिए एरियर्स है, कितना अमाउंट आ जाएगा एटीन थाउजेंड। तो प्रेफरेंस डिविडेंड कितना आ जाएगा एटीन थाउजेंड। तो प्रेफरेंस डिविडेंड है हमारा एटीन थाउजेंड, तो अभी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एटीन थाउजेंड। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन जो आपको पता चलना चाहिए, यही इंपॉर्टेंट है। अभी इसके बाद जो कैलकुलेशन है वो एक वर्किंग नोट से बनाएंगे हम। कैसे करना है ये स्टेटमेंट वर्किंग नोट जरा ध्यान से समझना, because the question is related with partly paid up share.
Question is related with what? Partly paid up shares. ठीक है, अभी ध्यान से क्वेश्चन में हमारे दो दो इक्विटी शेयर्स है, एक बार आपको दिखाई देता हूँ क्वेश्चन में दो दो इक्विटी शेयर्स कैसे है। देखो, if you check the liability side, first equity share is 2000 equity shares of 100 each and second equity shares is 3000 equity shares of 100 each, 50 paid up. ध्यान से इसको पहले एक प्रेजेंटेशन के बेसिस पे लिख लेंगे ताकि आपको समझ में आए। तो पार्टली पेड अप के लिए देखो हमारे पास एक शेयर है 2000 इक्विटी शेयर्स ऑफ 100 ईच, ये पहला इक्विटी शेयर है। और दूसरा अगर देखें तो हमारे पास दूसरे कैटेगरी का इक्विटी शेयर है 3000 इक्विटी शेयर ऑफ 100 ईच, लेकिन वो पार्टली पेड अप है एंड इसमें से सिर्फ 50 ही पेड अप हुआ है। ठीक है, जैसे क्या हुआ है, 50 पेड अप हुआ है। So whenever the shares are partly paid up, आपको एक चीज ध्यान रखना है, ये जो लोग हैं जिन्होंने पार्टली पेड अप मतलब 50 रुपीज भरा है, 50 रुपीज पेमेंट नहीं किया है, तो लिक्विडेटर क्या करता है, जब लिक्विडेशन होता है बिजनेस का, जो पार्टली पेड अप शेयर्स है उसको हमें फुल्ली पेड अप कन्वर्ट करने पड़ेंगे। तो किस तरीके से इसको अभी कन्वर्ट करना है वो सब बाद में सीखते हैं। सबसे पहला चीज़ हमें इक्विटी शेयर होल्डर्स को कितना पेमेंट करना है वो ढूंढना है। वो कैसे ढूंढना है, देखो सबसे पहले सिंपल है, हमें क्या लिखना है, टोटल रिसीट्स। क्या लिखना है, टोटल रिसीट्स। इसका मतलब हमारे रिसीप्ट साइड में जो जो अमाउंट्स आपने लिखे उन सभी का हमें क्या करना है, हमें करना है टोटल। ठीक है, टोटल रिसीट्स करना है और माइनस टोटल पेमेंट्स, टोटल रिसीट्स पहले लिखेंगे, फिर क्या करेंगे, टोटल पेमेंट्स हम उसमें से माइनस करेंगे। चलो अभी देखते हैं टोटल रिसीट्स की वैल्यू। देख लो आप डेबिट साइड में आपके पास अवेलेबल, तो हमारा टोटल रिसीट्स का जो वैल्यू आता है वो आ रहा है 4,80,000, that is our total receipt. इसमें से हमें क्या माइनस करना है, we have to deduct total payments. हमें टोटल पेमेंट्स को माइनस करना है। टोटल पेमेंट्स अभी हम देखते हैं, टोटल पेमेंट्स देखो, जो भी पेमेंट्स के वैल्यूज है उसको हम ऐड कर लें। तो हमें टोटल पेमेंट्स मिल रहा है 3,35,000, कितना मिल रहा है, 3,35,000 का टोटल पेमेंट्स मिल रहा है। तो अभी आपको क्या करना है, टोटल रिसीट्स में से टोटल माइनस कर, तो we will be getting the difference and that will be 1,45,000। ये आपको डिफरेंस आ रहेगा एंड इस डिफरेंस को क्या नाम लिख, बैलेंस अवेलेबल फॉर equity share holders. This is the balance which available for equity share holder. अब ध्यान से, अब हमें नोशनल कॉल करना है। नोशनल कॉल का मतलब एक्चुअली इट्स अ काल्पनिक कॉल। तो नोशनल कॉल मतलब ये देखो, ये देखो 3000 इक्विटी शेयर्स ऑफ 100 ईच दिया है, 50 रुपीज पेड अप है, तो रिमेनिंग 50 का हम नोशनल कॉल करेंगे ताकि ये फुल्ली पेड अप हो जाए। ऐड नोशनल कॉल कैसे करना है, 3000 शेयर्स थे, कितने रुपीस का कॉल था, 50 रुपये का कॉल था, तो मल्टीप्लाई करेंगे अभी 3000 मल्टीप्लाइड बाय 50 करेंगे तो हमें वैल्यू मिल जाएगी 1,50,000। ध्यान से, काफ़ी इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन था, 1,50,000 हमें वैल्यू मिल जाएगी। तो अभी टोटल करना है आपको one lakh forty five thousand, lakh forty five thousand, lakh fifty thousand का, तो ये टोटल आ जाएगा। This total is called as, this total is 2,95,000। ये टोटल आ चुका है हमको, दिस इज द टोटल, और इसको हम नाम देंगे refund to equity share holders. ये आ चुका है refund to equity share holder. उसके बाद क्या करना है हमको, डिवाइड करना है, से डिवाइड करना है नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स से डिवाइड करना है। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से क्या करना है, डिवाइड करना है। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स देखो ये 2000 है और ये 3000 है, तो total number of equity shares कितने हैं हमारे, 5000 है। यहाँ पे लिखता हूँ, that will be important. 2000 shares equity थे और फिर 3000 इक्विटी शेयर्स थे, टोटल आएगा 5000। तो आपको डिवाइड करना है two lakhs ninety five thousand divided by five thousand, we have to divide. काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट तो जो आपको याद रखना है। तो 2,95,000 को अगर हम 5000 से डिवाइड करेंगे हमें कितनी वैल्यू मिलेगी, 59। ठीक है, this is 59 rupees, that is refund per share. क्या आ चुका है, रिफंड पर शेयर 9 रुपीज। अब सिंपल चीज है, हमने नोशनल कॉल किया। नोशनल कॉल का मतलब हमने एक्चुअली कॉल नहीं किया था उनसे, लेकिन हमने क्या किया, नोशनल कॉल प्लस कर दिया। तो अभी ध्यान से देखो, नोशनल कॉल हमने कितने का किया है, 50। नोशनल कॉल हमें 50 रुपीज़ किससे मिलेगा, इक्विटी शेयर होल्डर से मिलेगा। तो ये है हमारे इक्विटी शेयर होल्डर्स, 3000 इक्विटी शेयर होल्डर, वो हमको 50 रुपीज़ का पेमेंट करेंगे। लेकिन कंपनी उनको अभी रिफंड कितना देने वाला है, कंपनी उनको क्या कहने वाला है, रिफंड हम आपको देने वाले हैं 59 रुपीज़ का। तो हम 50 रुपीज़ उनसे लेंगे और 59 रुपीज़ उन्हें रिफंड देंगे। उससे बेटर ऑप्शन क्या लगता है आपको, हमें कितना है, हमको 50 रुपीज़ लेना है और 59 रुपीज़ देना है। तो हम एक काम करेंगे, हम हमारे इक्विटी शेयर होल्डर्स को कहेंगे कि आप अपने 50 रुपीज़ पेमेंट मत करो, हम क्या करते हैं, हम आपको रिमेनिंग जो डिफरेंस है 9 का वो हम ही आपको रिफंड कर देंगे। तो we will be refunding you 9 rupees. तो अभी हमारे तरफ से, मतलब कंपनी की तरफ से जो इक्विटी शेयर होल्डर्स है उनको ही रिफंड दिया जाएगा 9 रुपीज़ का। तो किस तरीके से इसको एंट्री करना है ध्यान से समझना। इसको अभी हम क्रेडिट साइड में जाएंगे, क्रेडिट साइड में हम यहाँ पे लिखेंगे बाय इक्विटी शेयर होल्डर्स। क्या लिखेंगे, by equity share holders. 3000 equity shares थे, मल्टीप्लाइड बाय 9 करना है तो उतना रिफंड जाएगा। 3000 मल्टीप्लाइड बाय 9 तो कितने का रिफंड चले जाएगा उनको, 27,000 का रिफंड चले जाएगा। और यहाँ पे आपका जो बाकी के शेयर्स बचते हैं 2000 शेयर्स, 2000 को पूरा 59 का रिफंड जाएगा, के लिए वो फुल्ली पेड अप है। 1000 multiplied by 59 that will be your value. यहाँ पे आ जाएगा 1,18,000। ठीक है, इतना लिखने के बाद अभी आपको देखना है डेबिट साइड का टोटल। तो डेबिट साइड का टोटल हमने रिसीट साइड का टोटल ऑलरेडी करके रखा था, दैट वाज 4,80,000 का टोटल, 4,80,000 यहाँ पे आ जाएगा। और पेमेंट साइड का टोटल करना है तो पेमेंट साइड का टोटल भी आपको आ जाएगा 4,80,000। तो this is the calculation related to partly paid up. तो ध्यान रखना, और दो तीन क्वेश्चंस पार्टली पेड अप के कर लेंगे तो ये दो लेवल्स आपके कवर अप हो जाएंगे। तो this is the liquidators final statement of accounts in case of partly paid up shares. तो पार्टली पेड अप में हमें करना क्या है, जो भी पार्टली पेड अप शेयर्स होंगे उनके लिए हमको क्या करना है, कॉल करना है। तो that was the question we have solve. Thank you very much from this video. Next time मिलेंगे, बाय बाय, टेक केयर।